Hello students and welcome back to Competition Community. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC CGL and CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज मैं एक नया टॉपिक डिस्कस करने वाला हूं जो कि है compound interest, चक्रवृद्धि ब्याज, जिसका ये पार्ट वन है, भाग एक है। ठीक है, पिछले वीडियो में मैंने आपको सिंपल interest के बारे में बताया था और वहीं मैंने आपको एक बात बता के रखा है कि interest से रिलेटेड आपका एक सवाल फिक्स्ड है प्रीलिम्स में पच्चीस में से, कभी-कभी दो सवाल भी आ जाते हैं। लेकिन इसमें भी अगर हम एक सवाल जो आपके interest में आता है वो मैं आपको मैं बता दूं कि compound interest ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि अगर दस शिफ्ट में पेपर हो रहे हैं तो उनमें से आठ शिफ्ट में आपको दिखेगा कि सीआई का क्वेश्चन पूछा गया और किसी-किसी शिफ्ट में आपके सिंपल interest का क्वेश्चन भी आता है। तो ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका compound interest है, लेकिन विदाउट स्टडिंग सिंपल interest, यानी सिंपल interest पढ़े बगैर यहां पर हम compound interest नहीं पढ़ सकते, क्योंकि आपके पास compound interest और सिंपल interest के डिफरेंस के ऊपर भी सवाल आता है और वो ज्यादा आता है। ठीक है, तो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, चाहे आपके लेटेस्ट पैटर्न ऑफ क्वेश्चन की फाइव मंथली आपका ब्याज कैसे कैलकुलेट होता है, सिक्स मंथली ब्याज कैसे कैलकुलेट होता है, सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में कवर करके बताऊंगा। लेकिन देखिए, इस वीडियो के अंदर आपको मैं थ्योरी पार्ट ज्यादा बताऊंगा। हो सकता है कि एक दो सवाल ही मैं कराऊं या सवाल की मात्रा इस इस वीडियो में कम रहेगी। नेक्स्ट वीडियो जो पार्ट टू आएगा उसमें मैं केवल सवाल लूंगा। तो यहां पर मैं आपको जो थ्योरी पार्ट बताने वाला हूं इसको आप अच्छे से देखिए, क्योंकि इस थ्योरी पार्ट को यदि आप सीख लें तो आप compound interest के जितने भी कैलकुलेटिव सवाल आते हैं उसको आप विद इन वन मिनट आप सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, तो शुरू से आखिरी तक देखिए, क्योंकि यहां पर मैं आपको अलग-अलग टेक्निक सिखाऊंगा। ठीक है, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहें। अगर नोटिफिकेशन नहीं भी मिल रहा है तो दोपहर के बारह बजे और इवनिंग पांच, पांच बजे, ठीक है, शाम को पांच बजे आप आके यहां पर चेक कर सकते हैं। डेली बेसिस पे आपको दो लेक्चर प्रोवाइड हो रहा है फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे, जिसमें बारह बजे वाले शिफ्ट में यानी दोपहर को आपको रीजनिंग या maths में से एक लेक्चर प्रोवाइड होता है। इवनिंग को जो पांच बजे वाला शिफ्ट है इसमें इंग्लिश और जीएस में से एक लेक्चर आपको प्रोवाइड हो रहा है। तो यहां पर आपको बेस्ट प्रिपरेशन कराया जा रहा है SSC, cgl और CHSL का, तो इसका आप फायदा उठा सकते हैं। ठीक है, लेक्चर का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड हो जाएगा। चलिए अब मैं यहां से स्टार्ट करता हूं compound interest का। जैसे कि मैंने आपको सिंपल interest में बताया था, ये जो interest का मतलब क्या होता है, interest का मतलब होता है कि आपने जो मूलधन लिया है उसमें जो एक्स्ट्रा अमाउंट आप पे करते हैं, एक्स्ट्रा जो वैल्यू जोड़कर इसमें आखिर में जो पे करते हैं, ठीक है, तो जो एक्स्ट्रा अमाउंट पे किया उसको हम क्या कहते हैं, interest कहते हैं। ये interest दो प्रकार का होता है, एक साधारण ब्याज और एक चक्रवृद्धि ब्याज। ठीक है, तो चलिए आइए इसको समझते हैं डिटेल में। तो इसमें भी पांच चीजें हैं, प्रिंसिपल, रेट, टाइम, interest और अमाउंट। ये पांच चीजें उसमें भी थी, ये पांच चीजें इसमें भी है। फर्क सिर्फ इतना है, ये आपका मूलधन है, प्रिंसिपल जो है, ये पी का मतलब क्या है, प्रिंसिपल, जो कि है आपका मूल, मूलधन। ठीक है, ये क्या है तो मूलधन है।
आर है rate of interest, rate of interest यानी ब्याज की दर, रेट ऑफ interest यानी कि ब्याज की दर, ठीक है। टी क्या है? टाइम है in years, time in years यानी वर्षों में जो समय लग रहा है, वर्षों में जो समय लग रहा है, ठीक है, वर्षों में जो समय लग रहा है, ये आपका क्या है? टी है। interest, क्योंकि हम यहां पर compound interest की बात कर रहे हैं तो ये आपका सीआई होगा यानी चक्रवृद्धि ब्याज होगा। ए जो है आपका मिश्र धन है, ए क्या है? मिश्र धन, ठीक है, मिश्र धन, मिश्र धन का मतलब अमाउंट। तो देखिए यहां से सारी जो डेफिनेशन चालू होती है वो कहां से चालू होती है? वो इस रेट ऑफ interest से चालू होती है। यदि जो वार्षिक ब्याज की दर है ये मूलधन के साथ साथ अभी तक जो अर्जित ब्याज है उस पर भी लगने लगे तो इसी को हम क्या कहते हैं? Compound interest. आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं कि ब्याज की दर यानी कि जो रेट ऑफ interest है जो कि परसेंटेज पर एनम होता है, परसेंटेज पर एनम, ये सारी बातें मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया, पीसीपीए, ये आपके मूलधन पर लगने के साथ साथ यदि आपके प्रिंसिपल में लगने के साथ साथ जो ब्याज अर्जित होता जा रहा है सालाना या फिर जिस भी टर्म में आप इसको कैलकुलेट कर रहे हैं उस पर भी अगर ये लगने लग जाए तो हम इसी को क्या कहते हैं? इसी को हम कहते हैं चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक। तो इसका फॉर्मूला कुछ इस प्रकार दिखता है। इसके फॉर्मूले की यदि मैं बात करूं तो फॉर्मूला कुछ इस प्रकार रहता है। इसका फॉर्मूला कि अमाउंट बराबर जो है, अमाउंट बराबर है principal into one plus R बटा हंड्रेड होल के पावर एन, ठीक है। यहां पर जो आर है इसको, चलिए इसको मैं पिछले वाले आर को मैं मान लेता हूं कि ये आर वन है, ठीक है, इसको आर वन मान के चलते हैं, थोड़ा सा आपको यहां पर क्लियर करवा देता हूं मैं कि ये आर वन है, ठीक है। ये जो रेट दिया रहता है ये आर वन है और फॉर्मूले में हम जो लिखते हैं वो आपका आर होता है। ये आर और ये जो एन है इसको आप नंबर ऑफ ईयर्स से कंफ्यूजन मत करिएगा, क्योंकि ये जो एन है ये होता है number of terms, number of terms यानी कि कितने, कितने समय ये कैलकुलेट हो रहा है। एन क्या है तो नंबर ऑफ टर्म्स, यानी एक टर्म जो है वो हो सकता है छह महीने का हो, एक टाइम पीरियड जो है छह महीने का हो सकता है, चार महीने का हो सकता है, ठीक है, पांच महीने का हो सकता है, आठ महीने का हो सकता है। और जो रेट है ये रेट है आपका rate of interest, rate of interest per term, per term, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं कि ये जो चीजें हैं इसका मतलब क्या है। देखिए सालाना ब्याज की दर आपको दी रहती है, ईयरली ब्याज की दर आपको सवाल में दिया रहता है कि रेट जो है आर वन जो है ये आपका क्या है, percentage per annum, per annum यानी कि प्रतिशत, प्रतिशत आपको दिया रहेगा, प्रतिशत जो कि वार्षिक प्रतिशत है, वार्षिक रूप से इतना प्रतिशत आपको देना होता है वार्षिक रूप से, ठीक ठीक, ये आपका होता है सालाना ब्याज की दर। और जो टाइम होता है, टाइम आपको दिया रहता है ईयर्स में, यानी कि ये वर्षों में दिया रहता है समय, ठीक, वर्षों में दिया रहता है ये समय, इसको आपको नोट करना है। लेकिन जो हम यहां पर फॉर्मूले में वैल्यूज डालते हैं वो एन और आर होता है। एन का मतलब क्या है, आर का मतलब क्या है, मैं अभी यहां पर क्लियर कर देता हूं। देखिए सपोज करिए कि आपका जो interest है ये कैलकुलेट हो, हो रहा है हाफ ईयरली बेसिस पे। हाफ ईयरली बेसिस पे यदि कैलकुलेट हो रहा है तब क्या करना है, मान लेते हैं कि अगर मुझे यहां पर ब्याज की दर दी गई कि 12% है, 12% पर एनम है, 12% पर एनम है, ये आपका ब्याज का दर है। मतलब कि इसका मतलब क्या है कि एक वर्ष में, एक साल में इतना ब्याज देना है आपको, यानी कि 12 वर्ष में कितना देना होगा, यानी 12 महीने में जो ब्याज देना है, 12 महीने में हमें जो ब्याज देना है 12 मंथ्स में, 12 मंथ्स में हमें 12% देना है, इसका मतलब ये होता है। तो अगर सवाल 5 मंथली बन गया, 5 मंथली अगर सवाल बन गया कि 5 महीने में कितना ब्याज देना होगा, तो आपका जवाब होगा 5%। यदि सवाल 6 महीने का बन गया तो 6 महीने में कितना ब्याज दोगे, तो 6%, जो कि क्या है, जो कि 12 का 6/12 है, यानी 12 का आधा है। तो वार्षिक यदि अर्धवार्षिक रूप से आपको देना है तो ब्याज की दर कितनी हो जाएगी, तो 6% हो जाएगी। क्लियर है? तो यहां से आपको ये चीजें समझनी है कि यहां से अगर वार्षिक तरीके से कैलकुलेट हो रहा है तो यहां पर रेट ऑफ interest जो है वो एन के बराबर ही रहेगा, यानी जो आर है वो आर वन के बराबर होगा और जो एन है वो टी के बराबर होगा। क्लियर? लेकिन अगर अर्धवार्षिक रूप से ये हो रहा है, अर्धवार्षिक रूप से यदि आप कैलकुलेट कर रहे हैं तो इसी फॉर्मूले में थोड़ी सी बदलाव आ जाती है। अगर वार्षिक रूप से यानी एनुअली कैलकुलेट हो रहा है तो ऐसा होगा, लेकिन अगर हाफ ईयरली कैलकुलेट हो रहा है तो हाफ ईयरली में क्या करना है ये मैं आपको बता देता हूं। ये क्या है, ये जब एनुअली कैलकुलेट हो रहा है यानी वार्षिक रूप से आप इसको कैलकुलेट कर रहे हैं तो ये होगा कि रेट भी जो इसमें डालेंगे वो आर वन होगा, यानी प्रतिवर्ष वाला। टाइम जो डाल रहे हैं, एन जो डाल रहे हैं ऊपर, वो नंबर ऑफ टर्म्स भी जितने ईयर्स है उतने लगेंगे। लेकिन अगर ये हाफ ईयरली कैलकुलेट हो रहा है तो हाफ ईयरली कैलकुलेट करने का मतलब ये है, हाफ ईयरली का मतलब क्या हुआ, हाफ ईयरली का मतलब अर्धवार्षिक रूप से हम इसको यदि कैलकुलेट करते हैं, अर्ध, ठीक है, अर्ध वार्षिक रूप से यदि हम इसको कैलकुलेट करते हैं, इस, इस तौर में क्या हो जाएगा कि यहां पर जो आपका रेट लगेगा आर, वो हो जाएगा रेट वन आर वन का आधा। आर वन का आधा इसलिए क्योंकि अब ये 6 महीने वाला रेट है, और जैसे ही आपने इसको आधा किया तो नंबर ऑफ पद जो होंगे वो हो जाएंगे टाइम का डबल, क्योंकि देखिए एक वर्ष में 2 बार 6 महीने आते हैं, 12 वर्ष में कितने बार 6 महीने आए, 2 बार आए, इसलिए आपको 2 गुना करना पड़ेगा इसका टाइम का। यदि ये क्वार्टरली बोलता है, क्वार्टरली यदि आपको कैलकुलेट करना है तो क्वार्टरली का मतलब क्या हुआ, क्वार्टरली का मतलब अगर तिमाही तरीके से यानी तीन तीन महीने में यदि आप ब्याज देने लग गए, ठीक है, तो आपका जो है ब्याज और ज्यादा कम हो जाएगा, यानी कि बढ़ जाएगा, क्योंकि यहां से आपका जो रेट are होगा वो आर वन का एक चौथाई हो जाएगा, क्योंकि तीन बटे बारह करेंगे आप, और जो आपने यहां डिवाइड किया एंड में उसी चीज को आपको मल्टीप्लाई करना पड़ता है, यानी कि आपको यहां पर, अ, फोर एन करना पड़ेगा। कितना करना पड़ेगा? फोर एन, फोर टी करना पड़ेगा। ये आपका फाइव मंथली में हो जाएगा, सॉरी थ्री मंथली में हो जाएगा, ठीक है, क्वार्टरली में। अब देखिए सवाल ऐसे बनने लग गए हैं आजकल फाइव मंथली, एट मंथली, तो ऐसे केसेस में क्या करना है मैं आपको बता देता हूं। फाइव मंथली में आपका क्या हो जाएगा, फाइव मंथली अगर सवाल आपसे पूछा जाए फाइव मंथली या पूछा जाए एट मंथली, यानी कि हर पांच महीने में यदि आप ब्याज दे रहे हैं, इस केस में आपको घबराने की कोई बात नहीं है। आपका जो रेट होगा आर होगा वो क्या हो जाएगा, आर वन का पांच बटे बारह हिस्सा, और जो एन हो जाएगा वो हो जाएगा टी का बारह बटे पांच हिस्सा, ठीक है, बारह बटे पांच हिस्सा, बारह बटे पांच हिस्सा। तो देखिए सपोज करिए कि अगर आपको रेट दिया हुआ है यहां पर, अगर आपको रेट दिया हुआ है दस परसेंट का या फिर अट्ठारह परसेंटेज का रेट दिया हुआ है, या फिर सपोज करते हैं यहां पर आपको चौबीस परसेंटेज का रेट दिया हुआ है और आपको टाइम दिया हुआ है वन वन बाय फोर ईयर्स का, वन वन बाय फोर ईयर्स का आपको टाइम दिया हुआ है। तो यहां से आपका जो एक्चुअली रेट निकलेगा वो कितना निकलेगा, यहां पर जो फॉर्मूला आपको यूज करना है, फाइव मंथली वाले केस की मैं बात कर रहा हूं पहले, फाइव मंथली वाले केस में, तो अब आपका जो रेट हो जाएगा वो रेट आपका लगेगा पांच महीने का, मतलब कि पांच मल्टीप्लाइड बाय चौबीस डिवाइडेड बाय बारह, तो ये दो गुना होगा, यानी कि दस प्रतिशत आपका ब्याज हो जाएगा, ठीक। और क्योंकि यहां पर हमने पांच बाय बारह किया तो टाइम में आपको बारह बाय पांच करना पड़ेगा, यानी एन जो हो जाएगा बारह बाय पांच किसका हो जाएगा, एक एक बटे चार वर्ष का, जो कि क्या होता है तो पांच बटे चार वर्ष होता है, यानी पांच से पांच कट गया तो ये तीन हो जाएगा, यानी एन आपको कितना डालना होगा, तीन डालना होगा इस केस में। मतलब जो फॉर्मूला हमने सीखा फाइव मंथली वाले केस में रेट अगर इतना दिया था यानी कि चौबीस परसेंट, तो एक्चुअली रेट आप फॉर्मूले में डालोगे कितना, तो दस परसेंट डालोगे, क्योंकि ये आपके पांच महीने का ब्याज है। और पांच महीने कितने बार आए तो वो तीन बार आए, क्योंकि ये तीन का मतलब क्या है वो भी मैं आपको डिटेल में बताता हूं। ये one one by four years का मतलब होता है बारह महीने पूरे के पूरे, क्योंकि एक वर्ष का मतलब बारह महीने होता है, प्लस अगले जो वन फोर्थ है उसको ट्वेल्व का वन फोर्थ अगर मैं करूं तो टोटल जो महीने निकल के आ रहे हैं वो पंद्रह महीने निकल के आ रहे हैं, पंद्रह मंथ। और आपको जो ब्याज देना है वो फाइव मंथली देना है, तो आप खुद ही बताइए कि पांच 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 तीन बार जब होगा, पांच महीने फिर पांच महीने और फिर पांच महीने, तब जाके तो ये पंद्रह महीने बनेगा। मतलब दस प्रतिशत जो है वो पांच महीने का ब्याज है, यानी पहले महीने, पहले पांच महीने में आपका ब्याज दस प्रतिशत। तो ये अब ये सालाना कैलकुलेट नहीं हो रहा है, ये पांच महीने में कैलकुलेट हो रहा है। और पांच महीने में ब्याज की दर है दस प्रतिशत, अगले वाले पांच महीने में फिर से दस प्रतिशत और अगले वाले पांच महीने में फिर से दस प्रतिशत। तो ये जो फॉर्मूला मैंने आपको शुरुआती तौर पे लिखाया, वो फॉर्मूला में आप यहां पर रेट को दस परसेंट डालेंगे और जो एन है वो आपका थ्री रहेगा। क्लियर?
तो अब आपको समझ में आ गया कि यहां पर जो टाइम है ये ईयर्स में होता है, ठीक है, interest जो होता है ये भी आपका ईयरली होता है। लेकिन जब हम फॉर्मूले में इस चीज को डालते हैं यहां पर, तो एन जो होता है वो नंबर ऑफ टर्म्स, यानी कितने पदों में कैलकुलेट हो रहा है, यानी कि कितने बार आपको ये चीज कैलकुलेट करना है, कितने बार यहां पर कितने टाइम पीरियड्स आएंगे, वो आपका एन होता है। रेट होता है rate of interest per term, यानी कि हर एक टर्म में कितना रेट ऑफ interest आ रहा है वो इस फॉर्मूले में आएगा। क्लियर है? ये फॉर्मूले को यूज करना है तो कैसे करना है, लेकिन हम यहां पर फॉर्मूला भी यूज नहीं करेंगे, मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा एक एक करके, ठीक है। ये फॉर्मूला कैसे आया, मैंने आपको बताया है कि रेट ऑफ interest जो है वो आपके interest के साथ साथ प्रिंसिपल पर भी लगना चाहिए। तो थोड़ा सा मैं फॉर्मूले के ऊपर बात कर लेता हूं कि फॉर्मूला कैसे बना। देखिए, तो सबसे पहली बात, यदि रेट ऑफ interest आर है तो पहले वर्ष का जो ब्याज होगा, पहले वर्ष का जो interest होगा वो जाएगा प्रिंसिपल का आर बटे सौ हिस्सा। अब दूसरे वर्ष की यदि मैं interest की बात करूं तो देखिए यहां से आपको यह समझना होगा कि अब अमाउंट क्या होता है। अमाउंट होता है हमेशा प्रिंसिपल प्लस interest, यही होता है। तो प्रिंसिपल तो भाई अपना पी था, प्लस पी आर बटे सौ हो गया। तो यदि मैं पी को कॉमन निकालूं निकालूं तो अमाउंट जो है पहले ईयर के एंड में वो है principal into one plus R बटा सौ, यही क्लियर। ये तो हमारा पहले साल का अमाउंट हो गया। यदि मैं यहां से दूसरे वर्ष की बात करूं तो सेकेंड वर्ष का जो interest होगा तो ये हो जाएगा प्रिंसिपल का आर परसेंट, जो कि दो वर्ष का होता है, तो आप लोग जानते हैं इसका वैल्यू होता है आर बटे सौ मल्टीप्लाइड बाय टू, क्योंकि दो वर्षों का होगा। लेकिन यहां पर रेट का डेफिनेशन यह है compound interest में कि जो interest अर्जित हुआ पहले वर्ष में उस पर भी interest लगेगा, यानी कि ये जो आपका ऊपर वैल्यू लिखा हुआ है पी आर बाय हंड्रेड, इस पे भी आपको आर परसेंट लगाना होगा। आर परसेंट लगाने का मतलब यहां पर भी आपको आर बाय हंड्रेड वैल्यू एक बार और निकालना होगा। तो दोनों में P R by hundred, P R by hundred यदि मैं कॉमन निकालूं तो अंदर यहां पर जो वैल्यू बच रहा है ये टू है प्लस आर बाय हंड्रेड, ये हमारा टोटल interest है। ये दो वर्षों का है, टू इयर्स का, ये तो वन ईयर का interest था, ठीक। तो अब यहां से अमाउंट क्या होता है, अमाउंट आप सब जानते हैं, अमाउंट का वैल्यू होता है प्रिंसिपल प्लस जो interest आया। तो दो वर्षों की अमाउंट की मैं बात करूंगा, अब दो वर्षों का जो अमाउंट है वो हो जाएगा प्रिंसिपल प्लस इतना वैल्यू जो कि है पी आर बाय हंड्रेड, ठीक है, और यहां पे two plus R by hundred आ रहा है अंदर ब्रैकेट के अंदर, ठीक। तो इन दोनों में से यदि मैं पी को कॉमन निकालूं तो यहां पर वैल्यू बचेगा वन प्लस ये जो आर बाय हंड्रेड है पूरे में मल्टीप्लाई होगा तो टू आर बाय हंड्रेड पहले आएगा, प्लस यहां से ये जो आर बाय हंड्रेड है इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। ये क्या हो गया, होल स्क्वायर हो गया। तो अब अगर आप इस फॉर्मूले को थोड़ा गौर से करें तो A square plus two A B plus B square, A plus B के होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है A square plus two A B plus B square यही होता है। तो जिसमें कि बी का काम कर रहा है आर बाय हंड्रेड जिसका स्क्वायर हुआ, ए का काम कर रहा है वन जिसका स्क्वायर मैं करूं तो बात एक ही है, और one into R into two करोगे तो टू आर बाय हंड्रेड आएगा, कहीं ना कहीं यही वैल्यू आएगा। तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्मूले के जैसा ही है। तो यहां से अगर अमाउंट फॉर टू इयर्स हमें निकालना है, अमाउंट फॉर टू इयर्स क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा प्रिंसिपल, और ये पूरा ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला बन गया जो कि है one plus R by hundred का होल स्क्वायर। देखिए अब दोनों फॉर्मूलेस को आप कंपेयर करिए कि एक साल में principal into one plus R by hundred आया, दो साल में principal plus one by R, one plus R by hundred का होल स्क्वायर आया, यही हो रहा है। इसीलिए हम यहां पर जो फॉर्मूला आपको बताया शुरुआती तौर पे कि अमाउंट का फॉर्मूला क्या है, तो अमाउंट का फॉर्मूला है principal into one plus R by hundred whole के पावर एन, जिसमें एन है नंबर ऑफ टर्म्स और रेट क्या है, रेट ऑफ interest. क्लियर है यहां तक? सारी चीजें मैं एकदम बेसिक से बताऊंगा। फॉर्मूला भी हमने देख लिया कि फॉर्मूला कैसे आया, ठीक, तो ये समझ में आ गया। चलिए अब मैं आता हूं अगले स्टेप पे कि यहां से फॉर्मूलेस को आप नोट कर लेंगे। फाइव मंथली और एट मंथली में क्या करना है ये सारी चीजें आप समझ गए। तो अब मैं यहां से आपको फॉर्मूलेज लिखा लेता हूं, पहले फॉर्मूले देखेंगे, फिर मैं आपको टेक्निक्स बताना चालूंगा, चालू करूंगा कि कैसे हम सवालों को सॉल्व करते हैं। तो पहला फॉर्मूला है कि अमाउंट जो होता है, अमाउंट बराबर होता है principal into one plus R by hundred whole to the power of N, जिसमें कि पी क्या है तो प्रिंसिपल अमाउंट है जो आपने उधार लिया राशि है, प्रिंसिपल अमाउंट, प्रिंसिपल। ए क्या है, अमाउंट है, अमाउंट यानी कि ये आपका मूलधन, ये आपका मूलधन हो गया, ठीक है, ये आपका मिश्रधन हो गया। और एन क्या है तो एन है नंबर ऑफ टर्म्स, यानी कि आर क्या है, rate of interest per, per term, rate of interest per term है ये। इसको कैसे कैलकुलेट करना है हमने देख लिया। एन है number of terms, number of terms, ठीक है, नंबर ऑफ टर्म्स। यहां तक बातें क्लियर हो गई, सारी चीजें मैंने आपको बताई है एक एक करके डिटेल में। अब यहां से आप बताइए कि interest होता है तो क्या होता है, interest का मतलब क्या होता है। देखिए interest यानी यहां पर चाहे सीआई हो या एसआई हो, इसका वैल्यू होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, क्योंकि अमाउंट हमेशा interest प्लस प्रिंसिपल होता है, तो interest क्या हो जाएगा, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। यहां से यदि मुझे interest निकालना है, क्योंकि अमाउंट का वैल्यू तो इतना था, तो सीआई क्या हो जाएगा, सीआई का वैल्यू हो जाएगा अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, और अमाउंट का वैल्यू मैं इसमें डालूं तो compound interest का फॉर्मूला आ जाएगा प्रिंसिपल, ठीक है, one plus R by hundred whole to the power of N minus one, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला हो गया compound interest का। लेकिन देखिए हमें यहाँ पर फॉर्मूले के ऊपर निर्भर नहीं रहना है, फॉर्मूला अच्छी बात है, अगर आप फॉर्मूला जानते हैं बहुत अच्छी बात है, ठीक है। मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको बताऊंगा गोल्डन रेशियो, जो कि आपके टेबुलर मेथड से निकल के आता है। तो सबसे पहले हम समझते हैं गोल्डन रेशियो, कुछ एग्जाम्पल के जरिए मैं आपको बताऊंगा सारी चीजें, ठीक है। तो पहला एग्जाम्पल हम लेते हैं, यानी कि देखिए अब मैं आपको तीन अलग-अलग मेथड बताऊंगा compound interest के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। मेथड वन आप लिख सकते हैं, मेथड वन, मेथड वन है आपका टेबुलर अप्रोच, यानी कि टेबल के जरिए हम कैसे compound interest को सॉल्व करते हैं। और इस टेबल में भी आपके पास एक बहुत छोटा तरीका होता है जिसको हम कहते हैं गोल्डन रेशियो, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा लास्ट में सारे कंडीशंस लेने के बाद। इसमें मैं कंडीशन वन लेता हूं। कंडीशन वन के साथ मैं इस चीज को समझाऊंगा कि प्रिंसिपल सपोज करिए दस हजार रुपए है, कुछ आसान से वैल्यूज के जरिए मैं यहां पर लेता हूं दस हजार रुपया, ठीक है। रेट को मैं मान लेता हूं दस परसेंटेज और एन यानी कि मैं इसको मान लेता हूं दो साल है, तो एन भी आपका दो साल होगा और ये वार्षिक तरीके से कैलकुलेट हो रहा है। तो पहला तरीका है कि हम यहां पर टेबुलर अप्रोच फॉलो करें। तो टेबुलर अप्रोच में हमको करना क्या है, हम यहां पर इस तरीके से टेबल बनाएंगे कि जितने टर्म्स है उतने बार हमको कॉलम बनाना है, वन और टू। पहले कॉलम में मैं लिखूंगा कि interest कितना लग रहा है, तो सिंपल interest लिखूंगा और साथ में आपके पास जो ब्याज पे ब्याज लग रहा है वो भी हम लिखेंगे। तो डेफिनेशन से ही सारी चीजें हैं, डेफिनेशन जो है उसी के ऊपर सारी चीजें, ठीक। तो पहले साल भी दस परसेंट लगेगा और दूसरे साल भी दस परसेंट। तो अब बताइए सबसे पहली बात कि दस परसेंटेज का मतलब क्या हुआ। इस दस हजार पे आपको यहां पर क्या-क्या चीजें निकालनी है, आपको निकालना है compound interest, आपको निकालना है अमाउंट निकालना है, और तीसरा सवाल जो आता है सवाल C I minus S I के ऊपर, तो compound interest और सिंपल interest के ऊपर डिफरेंस कितना है, ये तीन चीज हमको निकालना है। हर एक चीज मैं यहां पर जो डिस्कस करूंगा उन सभी में। तो सबसे पहले दस प्रतिशत आपको निकालना है दस हजार का। दस हजार का दस परसेंटेज क्या होता है, दस हजार का दस परसेंट, दस परसेंटेज हो जाएगा एक हजार। तो interest तो इतना लगना ही है क्योंकि डेफिनेशन है सीआई का कि जितना आपका मूलधन है उस पर दस प्रतिशत लगेगा। पहले साल में इतना ही रहता है क्योंकि पहले साल में आपका जो मूलधन है केवल उतना ही है, लेकिन जब दूसरे साल आ जाओगे तो दस हजार पे दस परसेंटेज तो लगेगा एक हजार रुपये, लेकिन जो interest आपका बन गया, ये जो एक हजार है, इस एक हजार पर भी दस परसेंट लगेगा, मतलब सौ रुपए और लगेगा। क्लियर है? ये सौ रुपए कहां से आ रहा है, इस पर भी आपको दस परसेंट लगाना होगा, तो इसका दस परसेंटेज हो गया इतना वैल्यू। यदि मैं सबको जोड़ दूं तो यहां पर दो हजार रुपया आ रहा है और यहां पे एक सौ रुपया आ रहा है। ये आपका टोटल compound interest हो जाएगा, यानी दो हजार एक सौ रुपया, ठीक। अब यदि कोई अमाउंट पूछे आपसे तो आपका जवाब होगा कि अमाउंट होता है प्रिंसिपल प्लस compound interest. तो प्रिंसिपल दस हजार है, इसमें इतना जोड़ोगे तो बारह हजार एक सौ रुपया आ जाएगा। और C I minus S I का वैल्यू क्या है, सी आई आपका है इक्कीस सौ, और ये जो पहले कॉलम में लिखते हैं हम, ये आपका सिंपल interest होता है, सिंपल interest. क्योंकि देखिए सिंपल interest का डेफिनेशन क्या है, सिंपल interest कहता है कि मैं केवल मूलधन पे लगता हूं, तो मूलधन पर जो वैल्यू लगा है वो मैंने पहले कॉलम में लिखा हुआ है, तो एक हजार जो है एक हजार एक हजार ये आपका सिंपल interest है। इक्कीस सौ माइनस दो हजार अगर मैं करूं तो टोटल वैल्यू कितना आ जाएगा, सौ रुपये आ जाएगा, और सौ आपका C I minus S I का वैल्यू देता है। अब इस पूरे कैलकुलेशन को यदि आप देखोगे तो हंड्रेड कहां पे आया था, हंड्रेड इस सेकेंड कॉलम में आया था, तो आप इस चीज का नोट बना के रखेंगे, सेकेंड कॉलम से C I minus S I आता है, और पहले, पहले वर्ष में आपका C I minus S I zero होता है। C I minus S I यानी कि डिफरेंस आपके दूसरे वर्ष से चालू होता है। तो सेकेंड ईयर में आप देखेंगे सौ रुपए एक्स्ट्रा लगा था, जो पिछले वर्ष का सौ रुपया था।
हजार पे, एक हजार पे दस परसेंट का वैल्यू जो था वो एक्स्ट्रा लगा था, ठीक है। तो ये कुछ चीजें हो गई, कुछ बातें हो गई। पहला कंडीशन जो है हमने देखा मेथड वन का। अब मैं यहां पर अलग-अलग कंडीशन पे यही चीजों को आपसे पूछूंगा कि आपका प्रिंसिपल, रेट और एन अगर अलग-अलग मैं ला-, लगाऊं तो यहां पर वैल्यूज क्या-क्या आते हैं। देखिए सेकंड कंडीशन मैं लेकर आता हूं यहां पर मेथड वन का। सेकंड कंडीशन अब हम देखते हैं, ठीक। तो सेकंड कंडीशन में मैं एक बदलाव करूंगा, एन को मैं कर दूंगा थ्री, ठीक है। मेथड वन है ये, मेथड वन कंडीशन टू आप लोग लिख सकते हैं। मेथड वन कंडीशन टू में मैं लिख रहा हूं प्रिंसिपल दस हजार रुपया है रुपीज में, एन जो है ये थ्री इयर्स है, रेट जो है ये दस परसेंट है, ठीक। आपको निकालना है तीन चीजें, सीआई, अमाउंट और सीआई माइनस एसआई, ये तीन चीज आपको निकालना है कितना होगा, ठीक। तो सबसे पहली बात फर्स्ट ईयर का देखेंगे हम, सेकेंड ईयर का देखेंगे सेम चीज, और थर्ड ईयर का देखेंगे सेम चीज, ठीक। चलिए आते हैं, समझते हैं यहां पर वैल्यू। आप लोग बता भी सकते हैं इसका वैल्यू क्या आएगा यहां से, क्योंकि आपके पास ये बन गया होगा तो कमेंट में भी आप लोग कमेंट कर सकते हैं कि सेकंड वाले मेथड का कंडीशन वन का वैल्यू आपका कितना आ रहा है, ठीक है। चलिए तो यहां से मैं ये जान चुका हूं कि यहां पे सिंपल interest लिखते हैं, यहां सी आई माइनस एस आई लिखते हैं। तो दस परसेंटेज और एक हजार, दस हजार देखते साथ आपकी समझ में आना चाहिए कि यहां दस परसेंटेज इसका लगेगा मूलधन का, तो यहां पर एक हजार लगेगा। पहले साल C I S I same होता है तो पहले साल आपका जीरो लगेगा एक्स्ट्रा वैल्यू, क्योंकि पहले साल के पहले कोई interest था नहीं तो अलग से कोई अमाउंट लगने की कोई यहां पर चांस नहीं है। सेकेंड ईयर में आपका दस परसेंटेज लगेगा दस हजार का, मतलब एक हजार रुपए यहां भी लगेगा। साथ ही साथ आपको पता है कि interest पर भी interest लगता है, मतलब ऊपर वाले एक हजार पर भी दस परसेंट और लगेगा, मतलब सौ रुपया और लगेगा। क्लियर। तीसरे साल की बात करूं तो दस परसेंटेज आपके एक हजार पे लगने के साथ साथ आपका जो ये एक हजार है, ये एक हजार है और ये जो सौ है, तीनों पर दस परसेंट लगेगा, मतलब ये वाले एक हजार पर भी सौ रुपया लगेगा, ये वाले एक हजार पर भी सौ लगेगा और ये वाले सौ पर भी दस और लगेगा, क्योंकि इसका भी दस परसेंट लगाना है। देखिए सिंपल यानी कि compound interest और सिंपल interest में डिफरेंस इतना ही है कि यहां तक आपका जो वैल्यू था, यानी कि सिंपल interest में केवल मूलधन पर वैल्यू लगता था तो पहला कॉलम था, लेकिन यहां डेफिनेशन चेंज हो गया है कि सिंपल interest के मतलब कि interest के साथ साथ यानी कि प्रिंसिपल के साथ साथ पिछले वर्ष तक के ब्याज पर भी ब्याज लगेगा। तो पहले तो सौ मैंने लिख दिया, ये सौ आया इसका दस परसेंट से, ये सौ दूसरे वाले के सिंपल interest से आया, और ये जो दस आया ये दूसरे वाले के compound interest पर या सी आई माइनस एस आई वाला जो वैल्यू इसका भी दस परसेंट होगा, तो ये टोटल interest हो जाएगा। यदि मैं टोटल करूं इसको तो टोटल यहां पर तीन हजार आ रहा है, इसको यदि मैं टोटल करूं तो यहां सौ प्लस सौ दो सौ हो गया, प्लस सौ करोगे तो तीन सौ हो जाएगा, प्लस दस करोगे तो तीन सौ दस आएगा, मतलब एक्स्ट्रा तीन सौ दस और देना पड़ रहा है सिंपल interest के अलावा। मतलब कि आप यहां से आंसर्स अब लिख सकते हैं। compound interest क्या होगा, तो ये टोटल वैल्यू, क्योंकि ये सिंपल interest टोटल वैल्यू इतना compound interest है, मतलब three three वन ज़ीरो। और अगर मैं आपसे पूछूं अमाउंट क्या है, तो अमाउंट होता है भाई प्रिंसिपल प्लस interest, यानी प्रिंसिपल इतना है प्लस interest इतना है, तो दोनों को यदि मैं जोड़ दूं, इन दोनों को यदि मैं जोड़ दूं, इन दोनों को जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं तेरह हजार तीन सौ दस रुपया होगा। और C I minus S I की वैल्यू बताऊं तो ये हो जाएगा सेकंड कॉलम जो कि होता है तीन सौ दस रुपया। ये हो गया C I minus S I का वैल्यू। क्लियर है मेथड वन कंडीशन टू। अब मैं यहां से लेकर आता हूं आपको कंडीशन थ्री पे लेके चलते हैं। आपको देखिए कंडीशन थ्री में क्या होगा, मेथड वन और कंडीशन थ्री। कंडीशन थ्री में क्या करना है, तो कंडीशन थ्री में प्रिंसिपल आपका दस हजार है रुपया, ठीक है, और अमाउंट यानी कि interest जो है ये दस परसेंटेज है, रेट को लेंगे यहाँ पे दस परसेंटेज, एन जो हो जाएगा ये हो जाएगा आपका अब फोर, एन को हम क्या करेंगे तो फोर ले लेंगे, ठीक है। अब यहां से आपको सेम चीजें निकालनी है, सी आई अमाउंट और सी आई माइनस एस आई का। तो सारी चीजें मैं एक बार फिर से बताऊंगा, लेकिन इसके बाद मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको टेबल बनाने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो पहले समझ लेते हैं यहां पे करना क्या है। अब यहां पर जब चार वर्ष की बात हो रही है तो एक, दो, तीन और चार, इस तरीके से आपको लिखना होगा, ठीक है। अब यहां से हम देखेंगे कि पहले वर्ष में और दूसरे वर्ष में, तीसरे वर्ष में, चौथे वर्ष में कितना कितना वैल्यू टोटल आ रहा है, ये हम चेक करेंगे। तो सबसे पहले तो एस आई लिखते हैं हम पहले कॉलम में, दूसरे कॉलम में सी आई माइनस एस आई लिखते हैं, यानी एक्स्ट्रा जो सिंपल interest के अलावा जो वैल्यू लिखना है वो हमारा सेकंड कॉलम में आता है, ठीक है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहली बात, यहां पर एक हजार रुपए लगेगा आपका सिंपल interest, क्योंकि दस परसेंटेज केवल मूलधन पे लगता है। पहले वर्ष आपका C I minus S I zero होता है क्योंकि सेम होते हैं दोनों। दूसरे वर्ष की बात करूं तो एक हजार आपका एस आई लगेगा, लेकिन साथ ही साथ इसका दस परसेंट यानी सौ रुपए एक्स्ट्रा लगेगा। तीसरे साल में एक हजार लगेगा, और यहां पर अब सौ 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 प्लस सौ, इसका भी सौ लगेगा, इसका सौ लगेगा, इसका दस लगेगा, मतलब सौ प्लस सौ प्लस दस, इतना वैल्यू लगना है थर्ड ईयर के। केवल थर्ड ईयर की बात करें तो। फोर्थ ईयर की बात करूं तो एक हजार रुपए सिंपल interest लगेगा प्रिंसिपल पर। अब यहां पर सौ इसका, सौ इसका, सौ इसका, यानी तीन बार सौ अब आएगा, hundred plus hundred plus hundred. साथ ही साथ अगर आप देखेंगे तो अब दस जो है वो तीन बार लगेगा, इसका दस परसेंट, इसका दस परसेंट और इसका दस परसेंट, मतलब दस प्लस दस प्लस दस तीन बार हो गया। और लास्ट में एक बार इस वाले दस का भी दस परसेंट यानी एक रुपए और लगेगा। तो टोटल बताइए कितना हुआ। इन चारों को यदि मैं जोड़ू, एक दो तीन चार, इन चारों को जोड़ू तो चार हजार रुपये आ गया। और यहां से अगर आप देखेंगे तो सौ कितने बार आ रहा है, एक दो तीन चार पांच छह, छह बार आ गया तो छह सौ जोड़ेंगे यहां पर। दस कितने बार आ गया तो एक दो तीन चार बार आया तो चालीस, प्लस एक एक बार आया तो यहां पर एक आ गया, ठीक है। इस तरीके से आपको ये जोड़ना है। तो यहां पर टोटल जोड़ोगे तो four six फोर वन वैल्यू आएगा। इसके बाद अमाउंट की बात करूं तो अमाउंट होता है प्रिंसिपल प्लस interest, यानी कि यहां पर चौदह हजार छह सौ इक्यालीस रुपया जो है ये आपका अमाउंट होगा। C I minus S I की बात करूं तो सेकेंड वाले कॉलम में जो वैल्यू आ रहा है सिक्स फोर्टी और वन, तो सिक्स फोर्टी वन जो है आपका compound interest और सिंपल interest का डिफरेंस आ जाएगा। यहां तक बातें समझ में आ गई, चलिए बहुत अच्छी बात है। अब यहां से मैं आपको बताऊंगा कि सबसे पहली बात ये जो है इस चीज को कैलकुलेट करने का और तेज तरीका क्या है, तो उसके लिए आपको जानना है गोल्डन रेशियो। तो आप लोग लिखेंगे गोल्डन रेशियो, ठीक है, गोल्डन रेशियो आप लोग लिखेंगे, गोल्डन रेशियो। अब ये गोल्डन रेशियो क्या है, नया टर्म हमने सीख लिया। तो देखिए यहां से आपको कैलकुलेशन को और तेज करना है तो आपको गोल्डन रेशियो पता होना चाहिए। गोल्डन रेशियो का मतलब है ग्यारह के घात अगर मैं एक लिखूं तो ग्यारह आता है, ग्यारह के घात दो यदि मैं लिखूं तो ग्यारह के घात दो होता है वन ट्वेंटी वन, ठीक है, वन ट्वेंटी वन आप लिखेंगे वन ट्वेंटी वन। ग्यारह के घात तीन क्या होता है, तो ये होता है भाई वन थ्री थ्री वन। ग्यारह के घात चार का वैल्यू निकालना है तो ये होता है वन फोर सिक्स फोर वन। अगर आपको ये ये नंबर्स याद नहीं है तो इसको याद करने का तरीका भी मैं आपको बता देता हूं कैसे याद रख सकते हैं। यहां पर आप वन लिखेंगे, वन के बाद यहां वन के पहले जीरो है, वन के बाद जीरो है, तो क्या करेंगे यहां पर वन में जीरो जीरो जोड़ेंगे, यानी वन का जीरो जोड़ने पर वन और वन पे जीरो जोड़ने पर यहां पे फिर से वन आएगा। इस तरीके से आपको पिरामिड बनाना है, ठीक है। तो यहां पहला वाला वैल्यू जो है वो ग्यारह आ गया। दूसरा वाला जो वन ट्वेंटी वन आया इसमें कैसे आना है, तो वन में जीरो जोड़ोगे तो यहां वन, वन प्लस टू करोगे तो टू, यहां वन में जीरो जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं वन आएगा, तो वन ट्वेंटी वन आ रहा है दूसरा वाले रो पे। इस तरीके से अगर तीसरे रो की बात करें तो इस वन में पहले कुछ नहीं है तो जीरो जोड़ोगे वन आएगा, वन प्लस टू यहां पर आप लिखोगे थ्री, टू प्लस वन लिखोगे तो अगेन थ्री, और वन के आगे कुछ नहीं है तो वन में जीरो जोड़ के यहां पर वन लिखोगे तो आप देख सकते हैं यहां वन थ्री थ्री वन आ रहा है। चौथे वैल्यू को कैसे याद रखना है, तो यहां पर वन, क्योंकि वन के पहले कुछ नहीं है, वन प्लस थ्री जोड़ने पर फोर, थ्री प्लस थ्री जोड़ने पर सिक्स, थ्री प्लस वन जोड़ने पर फोर और वन प्लस जीरो जोड़ने पर वन आ रहा है, तो वन फोर सिक्स फोर वन जो है ये ग्यारह की घात चार होता है। ये पहला वाला जो वैल्यू ग्यारह के घात जीरो है, अगला वाला ग्यारह के घात एक है, ये ग्यारह के घात दो होता है, ये ग्यारह के घात तीन और इलेवन के पावर फोर का वैल्यू ये होता है। तो इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है, कैसे हमने इसको वैल्यू को निकाला। अब जैसे ही हमने ये वैल्यू निकाला, यहां से आपको जो रेशियोज याद रखने हैं वो क्या याद रखने हैं, ये पहले वाले कॉलम को छोड़ दीजिए, पहले कॉलम को हम छोड़ देंगे, इसको छोड़ देंगे। अब रेशियोज जो बन रहा है वन टू इस टू वन, ये आपका पहले साल का रेशियो है। अगर दो वर्ष की बात हो गई तो टू इस टू वन का रेशियो यूज करना होगा। अगर तीन वर्षों की बात है तो three is to three is to one use करना होगा, और चार वर्षों की बात है तो four is to six is to four is to one हमें यूज करना होगा। अब ये जो नंबर्स मैंने आपको बताए, वन टू रेशियो वन दो साल के लिए, three ratio three is to one तीन साल के लिए, four is to six is to four is to one ये हो गया चार साल के लिए। इसका यूज जो है अब मैं आपको बताता हूं, जो अभी हमने डिस्कशन किया तीन कंडीशन उसमें, ठीक है।
तो ये कंडीशन वन था जिसमें हमारे पास n equal to to था, n equal to क्या था तो टू, टू था। तो दो वर्षों की बात करते हैं तो दो वर्षों का रेशियो क्या होता है तो टू इज टू वन होता है। अब करना क्या है ये समझ लीजिए। इसका दस परसेंट निकालेंगे, दस हजार का दस परसेंट निकालोगे तो कितना आएगा, दो हजार आएगा। सॉरी, दस हजार का दस परसेंट निकालोगे तो एक हजार आएगा। इस एक हजार में आपको मल्टीप्लाइड बाय टू करना है और यही आपका होता है सिंपल interest. प्लस क्या करोगे, अब इस दस, एक हजार का दस परसेंट निकालोगे तो सौ आएगा, इस सौ का वैल्यू एक से मल्टीप्लाई करोगे तो यहां पे आप देख पा रहे हैं दो हजार वैल्यू आया प्लस एक सौ वैल्यू। तो डायरेक्ट आप यहां पर आ सकते हैं गोल्डन रेशियो के जरिए, गोल्डन रेशियो के जरिए डायरेक्ट आप यहां पे इस रिजल्ट पे आ सकते हैं। सेकेंड एग्जांपल देखिए, तीन वर्षों की बात थी तो तीन वर्षों का आपको पता होना चाहिए गोल्डन रेशियो। तो तीन वर्षों का गोल्डन रेशियो क्या होता है, तीन वर्षों का गोल्डन रेशियो क्या है याद करिए। तीन वर्षों का गोल्डन रेशियो जो होता है वो होता है three is to three is to one. तो three is to three is to one का मतलब यह है कि आप क्या करेंगे, पहले आप इसका दस, दस हजार का दस परसेंट निकालेंगे, दो, जो कि आएगा एक हजार। तो तीन में एक हजार मल्टीप्लाई करोगे तो पहला वैल्यू आ जाएगा। प्लस सेकेंड वाली बात करते हैं कि इसका एक हजार का दस परसेंट क्या होता है तो सौ होता है। इस सौ को आपको तीन से मल्टीप्लाई करना है क्योंकि दूसरा नंबर तीन है ना, तो तीन से मल्टीप्लाई करना है। तीसरा नंबर क्या है, वन है, इसमें आपको दस, एक सौ का फिर से दस परसेंट निकालना है जो कि दस होता है, और तीनों को मल्टीप्लाई करना है। अब पहला वाला जो वैल्यू है वो सिंपल interest देता है, यानी तीन हजार। सौ को तीन बार लाया था, देखिए सौ तीन बार आया, यहां पर भी तीन बार है, और दस एक बार आया था, तो इन सबको जोड़ के आप वैल्यू निकाल सकते हैं, सिंपल interest कितना, C I minus S I कितना, ठीक। तीसरे कंडीशन में आते हैं। तीसरे कंडीशन की यदि मैं बात करूं तो यहां पर भी अगर आप देखेंगे गौर से तो इसका जो रेशियो होता है, इसका रेशियो मैंने आपको बता के रखा है four ratio six ratio four ratio one होता है। आगे के रेशियोज आप लोग निकाल सकते हैं, लेकिन अगर चार वर्ष के ऊपर प्रश्न आ गया तो four is to six is to four is to one का रेशियो बनता है। यहां से दस हजार का दस परसेंटेज निकालोगे तो एक हजार आएगा और एक हजार में मल्टीप्लाइड बाय चार करना होगा, प्लस छह करना होगा क्योंकि अगला वैल्यू छह है, इसमें एक हजार का सौ से मल्टीप्लाई होगा क्योंकि ये एक हजार का दस परसेंट सौ होता है, सौ का दस परसेंटेज दस होता है तो दस मल्टीप्लाइड बाय क्या करोगे, चार करोगे, दस का दस परसेंटेज एक होता है तो लास्ट वाले वैल्यू में एक में एक मल्टीप्लाई होगा, सबको जोड़ेंगे तो वही वैल्यूज आएंगे। अब देखिए इस चीज को कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है जब तक कि आपके वैल्यूज जो है, जो वैल्यूज अगर है वो वैल्यूज अगर same ratio same same percentage value पर अगर चीजें दी हुई है तो यहां पर आपको जो है वैल्यूज आप डायरेक्टली कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं इस गोल्डन रेशियो के जरिए फोर सिक्स फोर वन के जरिए, ठीक। तो गोल्डन रेशियोज को कैसे यूज करना है समझ में आ गया। चलिए अब मैं एग्जांपल के तौर पे एक वैल्यूज आपको यहां पर देता हूं, ठीक है, और अब आप बताएंगे compound interest कितना है, ठीक है। वैल्यूज बस मैं चेंज कर रहा हूं, मैं बस ये देखना चाहता हूं कि आप में से कितने लोगों को चीजें समझ में आ गई है, क्योंकि अगर ये बात मैंने जो कहा है वो आपको समझ में आ गया तो अब मैं जो वैल्यू आपको बताऊंगा उसका आंसर भी आपका निकल जाना चाहिए, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ पे एग्जाम्पल है ये, इसको आप कंडीशन मत समझिएगा, इसको मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं, ठीक है। एक एग्जाम्पल है, वीडियो को पॉज करके एक बार आप खुद से ट्राई करिए। प्रिंसिपल है पांच हजार रुपया, फाइव थाउजेंड रुपीज, ठीक है, रेट कितना है तो फाइव परसेंटेज है, एन कितना है तो थ्री इयर्स है। आपको बताना है compound interest कितना लगेगा, आपको बताना है अमाउंट कितना लगेगा और आपको बताना है सी आई माइनस एस आई कितना होगा। तीनों चीज बताना है, ठीक। चलिए, बिना यहां पर टेबल बनाए डायरेक्ट गोल्डन रेशियो से आपको बताना है। वीडियो को पॉज करके एक बार खुद से ट्राई करिए, मैं अभी आपको वैल्यू बताऊंगा कि कितना वैल्यू आ रहा है, ठीक है। तो चलिए आइए इसको समझते हैं कि इसका आंसर कितना आएगा। चलिए, तो तीन देखते साथ समझ में आता है रेशियो होगा three is to three is to one. कहने का मतलब आपको क्या करना है, आपको निकालना है पांच हजार का, ये पांच हजार का पांच परसेंटेज, पांच हजार का पांच परसेंटेज निकालना आसान बात है, क्योंकि पांच हजार का दस परसेंटेज पांच सौ होता है। तो अगर दस परसेंटेज इतना है, हमें पांच परसेंटेज निकालना था तो इसका आधा करना होगा, यानी ढाई सौ, टू फिफ्टी। तो ये थ्री में मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा ढाई सौ से टू फिफ्टी से, तो ये हो गया सिंपल interest, ठीक। प्लस क्या करेंगे, थ्री मल्टीप्लाइड बाय इस ढाई सौ का, ये जो ढाई सौ दिख रहा है इस ढाई सौ का पांच परसेंट निकालना है, और ढाई सौ का पांच परसेंटेज के लिए पहले दस परसेंट निकालिए। अब देखिए मेंटली कैसे कैलकुलेट करना है, दस परसेंटेज का पच्चीस होगा, अगर पच्चीस दस परसेंटेज है तो पांच परसेंटेज साढ़े बारह हो जाएगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक। प्लस लास्ट वाले में वन मल्टीप्लाइड बाय कितना करना है, फाइव परसेंट निकालना है, तो दस परसेंटेज इसका हो जाएगा वन पॉइंट टू फाइव, जिसका यदि मैं आधा करूं तो जीरो पॉइंट कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट, अगर इसका आधा कर दिया जाए तो जीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव आएगा, six two five, zero point six two five, ठीक। अब इसको जोड़ लीजिए, तीनों को जोड़ लेते हैं। तो यहां से गोल्डन रेशियोज को इसी तरीके से हमें यूज करना है। तो तीनों को जोड़ने जाओगे तो यहां पर वैल्यू जो आ रहा है, आ रहा है सेवन फिफ्टी का पहला वाला, यहां से जो वैल्यू आ रहा है इसको अलग जोड़ लेते हैं, यहां से आपका आ जाएगा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव और यहां से जो वैल्यू आएगा जीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव आएगा, ठीक। तो तीनों को जोड़ने पर यहां पच्चीस, यहां पे ग्यारह आ रहा है, ये आठ बन जाएगा, यहां से आठ और सेवन आया, ठीक। तो टोटल जो interest आया वो आया seven eighty eight point one two five का। अगर आपसे कोई पूछे कि अमाउंट कितना है तो अमाउंट होता है प्रिंसिपल प्लस interest, तो पांच हजार में इतना जोड़ोगे तो five thousand seven eighty eight point one two five हमारा अमाउंट होएगा। और सी आई माइनस एस आई की बात करें तो सी आई माइनस एस आई होता है ये सेकेंड वाला पार्ट, तो इन दोनों को जोड़ना है केवल, इन दोनों को जोड़ने पर कितना आ जाएगा थर्टी एट पॉइंट, ठीक है, thirty eight point one two five value जो है ये आपका सी आई माइनस एस आई का वैल्यू दे देगा इन सभी चीजों में, ठीक है। तो समझ में आ रहा है बातें कि कैसे हम यहां पर यूज कर सकते हैं इन सारी चीजों को जो मैंने आपको बताया है गोल्डन रेशियो के जरिए, ठीक। अब यहां से मैं आता हूं कंडीशन फोर पे, तो कंडीशन फोर थोड़ा सा यहां पर चेंज होगा कंडीशन फोर में, इस कंडीशन फोर को हम समझते हैं, ठीक। तो यहां पर मेथड वन ही चल रहा है, लेकिन हम कंडीशन फोर देखेंगे अब। Method one condition four, method one condition four.
तो कंडीशन फोर में क्या है कि प्रिंसिपल जो है ये आपका है दस हजार रुपया, ठीक है। रेट जो है ये पांच परसेंटेज है फर्स्ट ईयर का रेट, फर्स्ट ईयर का ही है। सेकेंड ईयर का जो रेट है ये चेंज हो जाएगा सिक्स परसेंटेज। थर्ड ईयर का जो रेट है ये चेंज हो जाएगा सात परसेंटेज। अब एन क्या हुआ तो एन हो जाएगा थ्री इयर्स, क्योंकि अगर तीन वर्षों में कैलकुलेट हो रहा है तो पहले वर्ष का पांच परसेंट, दूसरे वर्ष का छह परसेंट, तीसरे वर्ष का सात परसेंटेज हो गया, ठीक है। तो यहां से यदि आपको निकालना है compound interest बताइए कितना आएगा, अमाउंट बताइए कितना आएगा, और सीआई माइनस एसआई बताइए कितना आएगा। तो ये तीन चीज कैलकुलेट करना है। अब जब यहां पर अलग अलग वैल्यू आ गया तो यहां पर अब गोल्डन रेशियो नहीं लगेगा, आपको बेसिक से सॉल्व करना होगा। इसमें शॉर्ट तरीका और है जो मैं आपको आने वाले समय में, यानी कि इसी वीडियो में आपको मैं आगे बताऊंगा सक्सेसिव परसेंट चेंज, उससे ज्यादा तेज होता है ये। लेकिन यहां पर अगर इस तरीके के सवाल को जो हम तरीका सीखे उससे सॉल्व करना है तो क्या करना होगा, पहला वर्ष, दूसरा वर्ष और तीसरे वर्ष। पहले वर्ष में हमारा ब्याज की दर अलग है, दूसरे वर्ष में ब्याज की दर अलग है, तीसरे वर्ष में ब्याज की दर अलग है। और हमारा डेफिनेशन ये कहता है कि interest जो लगता है वो प्रिंसिपल के साथ साथ पिछले वर्ष तक के ब्याज पर भी लगता है, तो इस चीज का हमको खास ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। पहले वर्ष की जो ब्याज है की दर है वो है पांच परसेंट। तो पांच परसेंटेज जब आप निकालोगे दस हजार का तो पांच सौ रुपया आएगा, फाइव हंड्रेड रुपीज। और सी I S I बराबर होते हैं तो यहाँ पर जीरो रुपया लगेगा। दूसरे वर्ष की बात करूं तो छह परसेंटेज होता है, छह परसेंटेज अगर दस हजार का निकालोगे तो छह सौ रुपया आएगा। और साथ ही साथ यहां पर अगर छह परसेंटेज है तो पिछले वर्ष तक के ब्याज पर भी सिक्स परसेंट लगेगा, मतलब ऊपर जो पांच सौ दिख रहा है उसका भी छह परसेंट निकालना होगा तो थर्टी रुपया एक्स्ट्रा लग जाएगा। ये थर्टी रुपया क्या है, तो आपके सेकेंड ईयर में जो ब्याज की दर है सिक्स परसेंट, वो मूलधन के साथ साथ, तो मूलधन में तो छह सौ लगा, लेकिन पिछले वर्ष के ब्याज में भी छह परसेंट लगेगा तो यहां पर आ जाएगा तीस रुपया, ठीक। इस सात परसेंट की बात करते हैं तो सात परसेंट सात सौ रुपया होता है, और साथ ही साथ जो ऊपर जो जितने भी ब्याज दिख रहे हैं इन सब में भी सात परसेंट लगेगा, मतलब इस पांच सौ का सात परसेंट थर्टी फाइव, इस छह सौ का सात परसेंट फोर्टी टू, और इस वाले का सात परसेंट वैल्यू तो ये हो जाएगा टू पॉइंट वन रुपया। इतना टोटल आपका interest हो जाएगा, सात परसेंट इसका भी, सात परसेंट इसका भी और सात परसेंट इसका भी, तो टोटल वैल्यू इतना आ गया। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। तीनों को जोड़ते हैं तो 500 प्लस 600, 1100 प्लस 700 करोगे तो 1800 रुपया आएगा, ठीक। अब यदि मैं इसको जोड़ूं तीनों को तो बताइए भाई कितना आ रहा है वैल्यू। यहां 2.1 दिख रहा है, यानी एक दशमलव आएगा, दो प्लस दो चार प्लस पांच करोगे, दो प्लस दो चार प्लस पांच करोगे तो नौ आएगा वैल्यू, चार प्लस तीन प्लस तीन करोगे तो दस आएगा, यानी एक सौ नौ दशमलव एक जो है ये आपका सी आई माइनस एस आई का काम कर रहा है, तो one zero nine point one जो है ये आपका compound interest सिंपल interest का डिफरेंस होगा। यदि आपसे कोई compound interest पूछे तो इन दोनों वैल्यू को जोड़ देना, इन दोनों वैल्यू को जोड़ोगे तो एक सौ नौ यानी कि अट्ठारह सौ नौ, सॉरी एक सौ नौ इसमें जुड़ेगा तो उन्नीस आएगा ना, उन्नीस one nine zero nine point one होगा। और अमाउंट की यदि मैं बात करूं तो अमाउंट होता है भाई compound interest प्लस प्रिंसिपल, तो प्रिंसिपल और इसको जोड़ेंगे तो ग्यारह हजार नौ सौ नौ दशमलव एक होगा। क्लियर, सारी बातें क्लियर हो गई कि compound interest कितना है, अमाउंट कितना है और सी I S I का डिफरेंस कितना है। यहां तक बातें क्लियर हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं यहां पर यह है कंडीशन फोर की, कंडीशन फोर का मतलब है कि अलग-अलग ईयर पे अलग-अलग रेट ऑफ interest लग रहा है, तो उस केस में हमें यह अप्रोच कैसे करना है। अब मैंने एक बार प्रिंसिपल को चेंज नहीं किया है अभी तक, लेकिन मैंने अभी यहां पर पहली बार रेट ऑफ interest चेंज किया। अब मैं चेंज करूंगा टाइम को, कि अगर टाइम फ्रैक्शनल वैल्यू लग गया उस केस में कैसे कैलकुलेट करना है, उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। ठीक, तो फ्रैक्शनल वैल्यू के बारे में अब हम डिस्कशन करेंगे। अब देखिए मैं यहां से कंडीशन फोर आपको बताने वाला हूं मेथड वन में। तो मेथड वन जारी है अभी और कंडीशन फोर की मैं बात कर रहा हूं, कंडीशन फोर सॉरी कंडीशन फाइव। इस कंडीशन फाइव में प्रिंसिपल रहेगा रुपीज दस हजार रुपया, ठीक है। रेट आपका जो रहेगा ये रहेगा आपका दस परसेंटेज, और टाइम जो है यानी कि टाइम जो है अब हो जाएगा दो साल, दो साल के साथ साथ आपका जो टाइम बन जाएगा, यहां पर जो वैल्यू आएगा ये आएगा आपका दो वर्ष और दो सौ उन्नीस डेज। देखिए यहां से आपको अब कैलकुलेट करना है फिफ्थ डे, फिफ्थ कंडीशन में कि कितना यहां पर आपके टोटल interest कितना आएगा। सेम चीज आपको निकालनी है, सीआई कितना आएगा आपको निकालना है, अमाउंट कितना आएगा, और आपको निकालना है सीआई माइनस एसआई का वैल्यू भी आपको निकालना है। ये तीनों चीज इसमें आपको कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो देखिए यहां पर अगर आप कैलकुलेट करना चाहते हैं इन तीनों चीजों को, तो उसके लिए मैं आपको कुछ बातें बता दूं कि 365 जो होता है, 365 डेज बराबर एक ईयर होता है, एक साल में इतने दिन होते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि वन बाय फाइव ईयर कितना होता है, तो वन बाय फाइव ईयर हो जाएगा 365 डिवाइडेड बाय फाइव, यानी कि यहां पर सात आएगा, एक कैरी फॉरवर्ड तो 73 डेज होता है। यदि मैं इसका दुगना करूं तो 146 डेज हो जाएगा, और 146 डेज का मतलब होता है दो बटे पांच साल। अगर यहां पर मैं इसको 219 कर दूं, यानी कि इसका तीन गुना करूं तो थ्री बाय फाइव हो जाएगा डेज में। और यहां पर आपको 219 दिन के वाले ऊपर क्वेश्चन दिया हुआ है, और यहां पर अगर मैं इसका चार गुना कर दूं तो 292 आएगा, और 292 डेज का मतलब कितना, तो यहां पर आ जाएगा आपका four by five days, four by five four by five of a year. ये साल में है, इतने साल, इतने साल और यहां पे इतने साल, ठीक है। मतलब ये जो 219 दिया हुआ है इसका मतलब है दो तीन बटे पांच साल, दो सही तीन बटे पांच साल। अब इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब जान लेते हैं। तो यहां पर भी तीन वर्ष लगेगा, तीन, तीन वर्षों की ही बात होगी, लेकिन यह समझना होगा आपको कि पहले वर्ष में और दूसरे वर्ष में ब्याज जो है वो दस परसेंट ही लगेगा, टेन परसेंट ही लगेगा।
लेकिन जो तीसरा साल होगा यहां पे आपका रेट ऑफ interest जो है वो चेंज हो जाएगा। पहले साल में आपका ब्याज का दर दस परसेंट रहेगा, दूसरे साल में भी दस परसेंट रहेगा, लेकिन थर्ड ईयर का जो interest है वो हो जाएगा टेन परसेंटेज का थ्री बाय फाइव, यानी अब आपका इस साल में जो interest लगेगा वो सिक्स परसेंटेज का लगेगा, क्योंकि अब यहां पर पूरा का पूरा वर्ष नहीं लगने वाला, तो थ्री फिफ्थ है। तो ये मैं आपको शुरुआती तौर पे बताऊं कि अगर किसी भी बारह महीने का अगर रेट ऑफ interest, twelve months का रेट ऑफ interest अगर ट्वेल्व परसेंट है तो फाइव मंथ्स का फाइव परसेंट होता है, सिक्स मंथ्स का सिक्स परसेंट होता है। तो अगर ten percentage rate of interest पूरे बारह महीने का है तो यहां से आपको तो three fifth of the year निकालना है, तो थ्री फिफ्थ ऑफ the year हो जाएगा सिक्स परसेंट, यानी कि तीसरे साल का जो ब्याज है वो कहीं ना कहीं कितना होगा, छह परसेंटेज हो जाएगा। अब मैंने इस सवाल को पिछले सवाल जैसा बना दिया कि पहले साल पांच परसेंट, दूसरे साल छह परसेंट, तीसरे साल सात परसेंट, तो अब ये कैलकुलेट हो जाएगा, क्योंकि जिस टाइम की बात कर रहे थे हम उस टाइम से हमने रेट निकाल दिया कि अगले अलग-अलग वर्ष में कितना कितना रेट ऑफ interest लग रहा है। ठीक, तो इसके कहने का मतलब यह है कि पहले साल दस परसेंट लगेगा तो एस आई का वैल्यू निकाल सकते हैं और हम C I minus S I का वैल्यू निकाल सकते हैं कि सी आई एस आई तो हो जाएगा दस परसेंट इसका एक हजार, सी I S I बराबर होता है तो जीरो। सेकेंड ईयर में दस परसेंट है तो एक हजार लगेगा, साथ में ऊपर वाले का दस परसेंट तो सौ रुपये और लगेगा। तीसरे साल की बात करूं तो छह सौ रुपये लगेगा। छह सौ रुपये क्यों? क्योंकि अब छह परसेंट है तो छह परसेंट इसका छह सौ होगा, इसका छह परसेंट, इसका छह परसेंट और इसका छह परसेंट। ऊपर वाले का छह परसेंट साठ हो जाएगा, इसका छह परसेंट और साठ हो जाएगा प्लस में, और लास्ट वाले का इसका छह परसेंट निकालोगे तो छह रुपया आएगा। तो टोटल बताइए कितना हो गया, सौ हजार प्लस हजार प्लस हजार, छब्बीस सौ रुपए तो आपका सिंपल interest ही हो गया। और यहां से one hundred plus sixty plus sixty यानी कि वन ट्वेंटी प्लस इतना तो टू ट्वेंटी प्लस सिक्स यानी टू ट्वेंटी सिक्स रुपया जो है ये अपना C I minus S I हो गया। तो ओवरऑल यदि आपसे ब्याज निकालने को कहे कोई तो आपको क्या करना है, सिंपल सी बात है, ये हमने कई बार देख लिया, आपको जोड़ना है ये दोनों वैल्यूज। तो छब्बीस सौ प्लस इतना जोड़ोगे तो twenty eight two six rupees, ये आपका टोटल compound interest हो गया। अगर अमाउंट की बात करते हैं तो अमाउंट होता है प्रिंसिपल प्लस interest, यानी दस हजार में इतना जोड़ोगे तो बारह हजार आठ सौ छब्बीस रुपया हो जाएगा। अगर compound interest और सिंपल interest का डिफरेंस निकालना है तो वो होता है दो सौ छब्बीस रुपया, तो यहां से दो सौ छब्बीस रुपया जो है ये सीआई और एसआई का डिफरेंस हो जाएगा। क्लियर, यहां तक सारी बातें क्लियर हो गई। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे। इसके बाद आएंगे हम कंडीशन सिक्स पर कि कंडीशन सिक्स क्या है उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। तो कंडीशन सिक्स में क्या है कि प्रिंसिपल जो है, प्रिंसिपल है आपका, प्रिंसिपल वैल्यू जो है, चलिए यहां पर मेथड वन है और ये आखिरी कंडीशन होगा इसका, मोस्ट इंपॉर्टेंट कंडीशन, मेथड वन और कंडीशन सिक्स।
मेथड 1 और कंडीशन 6। प्रिंसिपल कितना है, अब यहां से मैं चेंज कर रहा हूं चीजों को, 3000 रुपए, ठीक है। रेट ऑफ interest कितना है, तो यहां पर रेट ऑफ interest उतना ही रखते हैं, 10%। एन कितना है, तो एन है भाई 3 इयर्स। और साथ में आपको यह बताना है कि अगर हम every year, every year, every year 1000 rupees return हो गया, 1000 रुपए जो है वो रिटर्न होता है, 1000 रुपए यदि रिटर्न होता है एवरी, एवरी ईयर, तो आपको बताना क्या है, आपको बताना है यहां से कि सीआई कितना देना होगा थर्ड ईयर में, अमाउंट टोटल कितना देना पड़ेगा लास्ट में, और सीआई माइनस एसआई का वैल्यू कितना आएगा ओवरऑल, ये आपको कैलकुलेट करना है, तीन चीजें, ठीक है। अब देखिए इस कंडीशन 6 को देखते साथ आपको समझ में आ रहा होगा कि यहां पर अब क्या चेंज हो रहा है। पहले की शुरुआती दौर पे मैंने जो वैल्यूज लिए थे उसमें आपका प्रिंसिपल के साथ हमने रेट के, रेट को चेंज किया था। तब पहला वाला ये था कि हर साल उतना ही रेट लग रहा है। फिर एक जो कंडीशन आया जो कि चौथा कंडीशन जो था उसमें हमने रेट को चेंज किया था। पांचवें कंडीशन में मैंने टाइम चेंज किया और टाइम चेंज करने से हम देखते हैं कि रेट में क्या चेंज हो रहा है, उसको हमने कंडीशन 4 जैसा बना दिया। अब ये कंडीशन 6 है, इस कंडीशन में क्या चेंज हो रहा है, तो इस कंडीशन में आपका प्रिंसिपल चेंज हो रहा है, ठीक है। तो इसको भी मैं आपको बताता हूं कैसे सॉल्व करना है। देखिए पहले साल यहां पर भी 3 वर्ष होंगे, पहला वर्ष, दूसरा वर्ष और तीसरा वर्ष। तो यहां पर भी सिंपल interest लगेगा और C I minus S I भी लगेगा, ठीक। तो पहले वर्ष की यदि बात करें तो 10% लगता है किसका, 10% इसका लगेगा तो 300 रुपए होगा, ठीक। अब यहां से आपने क्या किया, 1000 रुपए को लौटा दिया, 1000 रुपए हमने रिटर्न कर दिया। तो सेकेंड ईयर के लिए अब आपका प्रिंसिपल जो अमाउंट था इतना, सेकेंड ईयर के लिए आपका प्रिंसिपल अमाउंट हो जाएगा 2000 रुपए। तो अब आप जब प्रिंसिपल पर ब्याज लगाने की बात करेंगे तो अब वो ब्याज किस पर लगेगा, वो ब्याज 3000 रुपए पर नहीं लग सकता क्योंकि 1000 रुपए हमने लौटा दिया। तो अब हमारा मूलधन जो है वो कम हो गया और वो मूलधन अब कितना रह गया है, तो वो 2000 रह गया। 2000 पर यदि साधारण ब्याज निकालना है तो वो 200 रुपया होगा और इस पर भी आपको 10% लगाना होता है। तो पहले साल तो ये जीरो था, लेकिन अब 30 रुपए और लगेगा और यहां से हमने 1000 रुपए को और लौटा दिया। तो अब जो तीसरा वर्ष है, इस तीसरे वर्ष के लिए मूलधन जो बचा है वो 1000 रुपए बचा हुआ है। और अब यहां से जब आप 10% लगाएंगे मूलधन पर तो वो इस पर लगेगा, तो ये हो जाएगा 100 रुपया, ठीक। और साथ में आपको 10% इस पे, 10% इस पे और 10% इस पे लगाना। इसका 10% मतलब 30, इसका 10% मतलब 20 और इसका 10% मतलब 3। तो तीनों को जोड़ देंगे तो 600 रुपया हो जाएगा। इन तीनों को जोड़, इन सबको जोड़ देंगे, 30 प्लस 30 हो गया 60, प्लस 20 हो गया 80, प्लस 3 जोड़ोगे तो 83 आ गया। तो यहां से सारी चीजें एक बार में क्लियर हो रही है कि compound interest जो टोटल देना है वो 683 रुपया देना है। यदि आपसे कोई अमाउंट पूछे तो अब यहां पर अमाउंट निकालने के लिए इस 3000 को जोड़ने की गलती मत करना, क्योंकि इस 3000 में से 1000 पहले वर्ष के एंड में, और दूसरे वर्ष के अंत में हमने 1000 दे दिया, तो अब हमारा मूलधन जो बचा हुआ है वो 1000 बचा हुआ है। यहां हमें जो मूलधन देना है वो हो जाएगा 1000 प्लस इतना, 1000 प्लस इतना मतलब 1683। तो सवाल अगर पूछे कि टोटल अमाउंट कितना पे करना है तो आपका जवाब ये होगा। और सवाल अगर C I minus S I की बात करें तो 83 होगा। अगर सिंपल interest के ऊपर आ गया तो सवाल ये हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर सवाल में डायरेक्टली आपको इतनी सारी चीजें निकालने के बजाय डायरेक्टली इसके ऊपर अगर सवाल आ गया सिक्स एटी, सिक्सटीन एटी थ्री के ऊपर, यानी कि कुल कितना ब्याज पे करना है आखिर में, तो आपको ये सारे स्टेप्स करने की जरूरत नहीं है। यहां पर आपको जो है सारी चीजें पता चल रही है कि सिंपल interest क्या है वो भी पता चल रहा है कि इतना अलग-अलग सिंपल interest आएगा, compound interest अलग से पता चल रहा है कि इतना compound interest आएगा, और साथ में ये पता चल रहा है कि अमाउंट अगर निकालने के ऊपर आ गया तो अमाउंट इतना होगा, C I minus S I के ऊपर सवाल आ गया तो इतना होगा। लेकिन अगर डायरेक्टली 90% ऑफ द केसेस में अगर कोई क्वेश्चन आएगा आपसे तो क्वेश्चन आपके ऊपर इसके ऊपर बनेगा कि अमाउंट कितना देना है। तो अमाउंट निकालने का और शॉर्ट तरीका मैं आपको बता के रख लेता हूं कैसे होता है, ठीक है। तो यहां से आपको बस ये देखना होगा कि आपने 10% दिया ब्याज, तो यहां पर 3300 जो है आप, आपका अमाउंट बन जाएगा पहले साल के एंड में, जिसमें से हम 1000 को लौटा देंगे तो सेकेंड ईयर का जो हमारा सेकेंड ईयर का हमारा जो प्रिंसिपल बचेगा वो 2300 बचेगा। और इसका 10% जब आप दोगे तो एक्स्ट्रा 230 दोगे तो 2530 जो है हमारा अमाउंट बन जाएगा, जिसमें से 1000 रुपए लौटाने के बाद हमारा जो प्रिंसिपल अमाउंट बचेगा वो 1530 बचेगा। और जब इसमें फिर से 10% देना है तो 153 एक्स्ट्रा देना होगा, और 153 एक्स्ट्रा देने का मतलब यहां से आपको वैल्यू जो देना होगा वो होगा 1683, और यही हमारा उत्तर हो जाएगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? अगर अमाउंट के ऊपर डायरेक्ट सवाल आ गया तो ये सारी टेबल बनाने की जरूरत नहीं है। इस टेबल में आपको डिटेल सारी चीजें पता चल रही है कि सिंपल interest कितना है, compound interest कितना है और बाकी सारी चीजें कितना है। लेकिन अगर डायरेक्टली इसके ऊपर सवाल आ गया तो आप क्या करेंगे कि पहले साल में 300 जोड़ना था तो अमाउंट मेरा 3300 हो गया, जिसमें से 1000 माइनस करोगे तो 2300 बचा। इसमें से 10% जोड़ोगे तो 230 रुपया जुड़ेगा, 230 मतलब कि 2530 रुपया आपका टोटल वैल्यू हो गया अमाउंट का, जिसमें से 1000 माइनस करोगे तो 1530 रुपया जो है ये आपका वैल्यू बचा। इसमें से 10% जोड़ना यानी 153 जोड़ना, 153 जोड़ोगे तो 1683 आएगा। ये इस तरीके से आपको सॉल्व करना है जब आपका अमाउंट डायरेक्टली पूछे, और 90% सवाल इसी के ऊपर बनता है। क्लियर है यहां तक बातें समझ में आ गई? तो अब हम आते हैं यहां से रेशियो अप्रोच में और समझेंगे रेशियो अप्रोच क्या होता है। रेशियो अप्रोच में देखिए आप मेथड 2 लिख सकते हैं, रेशियो अप्रोच। मेथड 2 में क्या लिखेंगे, रेशियो अप्रोच। देखिए समझिए इस बात को कि हमने जो फॉर्मूला देखा हुआ है उसमें फॉर्मूले में लिखा हुआ है amount is equal to principal into one plus R by hundred, और इसको मैं रीअरेंज करके क्या लिख सकता हूं, इसको रीअरेंज करके ऐसा लिखा जा सकता है कि ये क्या है, 100 प्लस आर बाय हंड्रेड का होल के पावर एन। तो देखिए आप कहीं ना कहीं इस चीज को कंपेयर करिए परसेंटेज इंक्रीज वाले फॉर्मूले से, जिसमें हम देखते थे कि फाइनल वैल्यू जो होता है वो initial value into hundred plus परसेंटेज इंक्रीज होता था, डिवाइडेड बाय हंड्रेड होता था। तो इसको अगर मैं थोड़ा सा अगर अरेंज करूं तो यहां पर इनिशियल वैल्यू ये आ जाएगा, और आप यहां पर रेशियो की बातें करते थे कि प्रारंभिक मूल्य जो होता था वो इस प्रतिशत का जो बट्टा आता था उसका हर बन जाता था, और प्रतिशत में जो न्यूमरेटर पे वैल्यू आ रहा है वो interest हो जाएगा, और जो बढ़ रहा है वो वैल्यू फाइनल वैल्यू हो जाता था। तो वही चीज हम यहां पर भी करेंगे। सपोज करिए कि यहां पर अगर आपका वैल्यू दिया हुआ है rate of interest six, twenty percent दिया हुआ है, ट्वेंटी परसेंटेज का मतलब क्या होता है, और यहां पर n equal to यदि मैं वन कर दूं, n equal to one कर दूं, तो इसका मतलब होता है अमाउंट जो है वो प्रिंसिपल का एक सौ बीस परसेंट हो गया है, जिसको यदि मैं, अ, पांच से काटूं तो कितना आएगा, छह बाय फाइव आएगा। मतलब amount by amount by six is equal to principal by five, ये हो रहा है। तो प्रिंसिपल अमाउंट का रेशियो जो है वो कितना बना, फाइव इज टू सिक्स बना, कब, एक वर्ष के लिए। अगर दो वर्ष की बात हो रही है तो यहां पर एन में टू चढ़ जाता है तो यहां पर टू आ जाएगा और यहां पर स्क्वायर हो जाएगा। तो प्रिंसिपल और अमाउंट का जो रेशियो है ये अगर टू इयर्स की बात हो रही है तो टू इयर्स में यानी कि दो साल में क्या हो जाता है, दो वर्ष में यहां पर आपके पावर पर स्क्वायर हो जाता है, यानी यहां पच्चीस और यहां पे छत्तीस आता है, थर्टी सिक्स आता है। इसी का हमें फायदा उठाना है। अगर तीन वर्ष की बात होगी तो एक सौ पच्चीस और यहां पर दो सौ सोलह, इस तरीके से, ठीक है। चलिए एक दो सवाल के जरिए मैं आपको समझाता हूं कि हमें यहां पर किस तरीके से सवालों को सॉल्व करना है। जैसे कि सपोज करिए रेशियो अप्रोच में मैंने आपको बताया कि प्रिंसिपल जो है ये आपका रुपीज एटी वन हंड्रेड है, रेट जो है वो है ग्यारह एक बटा नौ प्रतिशत, टाइम जो है ये है टू इयर्स। तो आपको निकालना है कि अमाउंट कितना होगा, आपको निकालना है compound interest कितना आएगा, ठीक है। ये दो चीजें हमें निकालना है। तो जैसे ही आप ग्यारह नौ एक बटे नौ प्रतिशत देखते हैं तो इसका जो बट्टा होता है फ्रैक्शनल वैल्यू होता है वन बाय नाइन होता है। तो प्रिंसिपल रेशियो अमाउंट जो आएगा, प्रिंसिपल रेशियो अमाउंट जो हो जाएगा वो नौ आपका प्रिंसिपल बन जाएगा, एक कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा तो यहां से दस बन जाएगा ये। और क्योंकि दो वर्षों की बात हो रही है तो दो वर्ष का मतलब हो जाएगा यहां पे भी स्क्वायर करना है, यहां पे भी स्क्वायर करना है। यहां तक बातें क्लियर हो गई। तो यहां पर स्क्वायर स्क्वायर इस तरीके से हम लिख देंगे। और स्क्वायर करने का मतलब प्रिंसिपल और अमाउंट, क्योंकि यहां पर टू इयर्स हो रहा था तो प्रिंसिपल अमाउंट का रेशियो हो जाएगा एटी वन is to सौ। तो कहने का मतलब ये आपका प्रिंसिपल का काम करेगा, ये आपके अमाउंट का काम करेगा। तो जो डिफरेंस है इन दोनों में, इन दोनों में जो डिफरेंस आ रहा है वो उन्नीस यूनिट का आ रहा है, यही आपका compound interest का काम करेगा। अब प्रिंसिपल कितना दिया हुआ है उसके ऊपर थोड़ा सा देखिए कि अगर यहां पर इक्यासी यूनिट्स का वैल्यू जो है वो इतना दिया हुआ है, मतलब मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड हो रहा है, तो compound interest कितना हो जाएगा, उन्नीस यूनिट है तो इसमें उन्नीस के आगे दो जीरो लगा देंगे, compound interest आ जाएगा। अमाउंट अगर सौ है तो सौ के आगे दो जीरो लगाएंगे तो दस हजार रुपीज जो है ये आपका अमाउंट बन जाएगा। यहां तक बातें क्लियर हो गई, ठीक है। I hope ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट कंडीशन, यानी कि इसी में मैं आपको कुछ और एक दो प्रश्न बताता हूं कि रेशियो को हम कैसे यूज करेंगे। जैसे कि सपोज करिए कि अगर यहां पर आपको compound interest दिया हुआ है रुपीज 16900 का, रेट ऑफ interest आपको दिया हुआ है fourteen two by seven percentage का, और आपको एन दिया हुआ है कि ये 3 इयर्स के लिए लग रहा है, तो आपको बताना है कि प्रिंसिपल कितना होगा, आपको बताना है कि अमाउंट कितना होगा। ये दोनों चीजों के ऊपर आपसे सवाल किया जा रहा है, ठीक है। तो चलिए आइए, इससे घबराने की कोई बात नहीं है, इसको भी आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, देखिए अगर मैं यहां पर लिखूं कि प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो कितना है, तो आपका जवाब होगा फोर्टीन टू बाय सेवन देखते साथ कि इसका जो बट्टा है वन बाय सेवन होता है। ये सारी चीजें हम परसेंटेज में देख चुके हैं। मतलब अगर 7 हमारा प्रिंसिपल है तो एक interest होगा और 8 हमारा अमाउंट हो जाएगा। जब 3 वर्षों की बात हो रही है तो यहां पर क्यूब करना होगा, यहां पर भी क्यूब करना होगा, मतलब ये आपका 512 हुआ, तो यहां पर रेशियो में आपका बन जाएगा वैल्यू 343 का, ठीक है, 343 का, 343 का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। अब अगर आप इन दोनों का डिफरेंस देखें, इन दोनों का डिफरेंस यदि मैं देखूं तो 512 और इसका, तो 12 में से 3 गया तो बचा 9, 50 में से 64 जाएगा तो यहां पर, अ, 34 जाएगा तो 169 आएगा। मतलब ये आपका प्रिंसिपल का काम कर रहा है, ये आपके compound interest का काम कर रहा है और ये आपके अमाउंट का काम कर रहा है। अब सवाल में क्या दिया हुआ था, सवाल में दिया हुआ था कि compound interest इतना है जो कि 169 यूनिट के बराबर है, तो 169 यूनिट में मैंने मल्टीप्लाइड बाय 100 किया तब जाके तो प्रिंसिपल यानी कि वैल्यू आया 16900। तो अगर प्रिंसिपल 343 है तो यहां पर प्रिंसिपल आ जाएगा 34300। अमाउंट यदि 512 है तो वैल्यू आ जाएगा 512 और यहां पर डबल जीरो, क्योंकि जो मल्टीप्लीकेशन फैक्टर यहां है तो रेशियो में सारी चीजें वो मल्टीप्लाई होती है। तो अगर compound interest में 100 मल्टीप्लाई हो रहा है तो प्रिंसिपल में भी 100 मल्टीप्लाई होगा, अमाउंट में भी 100 मल्टीप्लाई होगा। क्लियर है यहां पर रेशियो अप्रोच। चलिए एक और एग्जांपल मैं आपको बता देता हूं कि अगर अलग-अलग वैल्यूज अलग-अलग टाइम फ्रेम में अलग-अलग अगर परसेंटेज है रेट ऑफ interest दिया हुआ है तब क्या करना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहां पर कंडीशन 3 इस तरीके से लिखता हूं, ठीक है, आपके सामने एक क्वेश्चन लिखते हैं। जैसे कि देखिए अगर यहां पर आपको दिया हुआ है कि compound interest जो लगा, ठीक, एक सवाल और आखिरी सवाल मैं आपसे पूछूंगा, ठीक है, इसी मेथड में कंडीशन, अ, यानी कि compound interest आपको दिया हुआ है रुपीज 355 रुपया, रेट ऑफ interest जो है वो फर्स्ट ईयर का अलग है, तो पहले वर्ष का यहां पर जो रेट ऑफ interest होगा वो हो जाएगा बाईस दो बटे नौ प्रतिशत। दूसरे वर्ष की यदि मैं बात करूं, सेकेंड ईयर की रेट ऑफ interest की बात करूं तो ये हो जाएगा 20%, और तीसरे ईयर की बात करूं तो रेट ऑफ interest जो थर्ड साल में यानी तीसरे वर्ष में लगेगा ये हो जाएगा आपका, अ, चौदह दो बटे सात प्रतिशत, ठीक है। मतलब, अ, नंबर ऑफ टर्म जो है वो एन इक्वल टू थ्री हो जाना चाहिए फिर। और आपको निकालना है प्रिंसिपल कितना है तो अमाउंट कितना है, ये दोनों चीजें आपको निकालना है। तो देखिए अगर अलग-अलग वर्षों में अलग-अलग रेट ऑफ interest दिया तो यहां से भी आप निकाल सकते हैं प्रिंसिपल और अमाउंट के रेशियो से।
तो यहाँ पर अगर बाईस दो नौ दो सही बाईस सही दो बटे नौ प्रतिशत लिखा हुआ है तो इसका मतलब कितना होता है, तो दो बटा नौ होता है। दो बटे नौ का मतलब प्रिंसिपल यदि दो है, आपने दो का ब्याज दिया तो आपका अमाउंट जो आएगा वो ग्यारह आ जाएगा। अगर बीस प्रतिशत दिया है तो बीस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा पांच, ये सब हम जानते हैं, ठीक है। तो प्रिंसिपल जो है वो आपका पांच बन जाएगा, जो कि इसका हर है, एक का ब्याज दोगे तो यहाँ पर छह बन जाएगा, ये दूसरे वर्ष का अनुपात हो गया। तीसरे वर्ष की बात करें तो चौदह दो, चौदह सही दो बटा तीन प्रतिशत, इसका बट्टा सात हो, एक बटा सात होता है, सात यहाँ पर आएगा, ब्याज एक का दोगे तो आठ यहाँ से वैल्यू आ जाएगा अमाउंट का, ठीक है। अब यहां से आपको प्रिंसिपल और अमाउंट का कंबाइंड रेशियो निकालना है तो कंपाउंडिंग करना है। कंपाउंडिंग का मतलब क्या होता है, compound interest है, तो यहाँ कंपाउंडिंग का मतलब भी समझिए। अगर दो रेशियोज को कंपाउंड करना है, इसका मतलब होता है कि लेफ्ट वाले को लेफ्ट वाले से मल्टीप्लाई कर देना, राइट वाले को राइट वाले से मल्टीप्लाई करना, ऐसे वर्टिकली डायरेक्टली मल्टीप्लाई करना है। तो अगर कुछ कॉमन दिख रहा है तो उसको यहीं कट कर दीजिए। जैसे कि मुझे ये कॉमन दिख रहा है यहाँ पर, ये छह में तीन छुपा हुआ है तो ये दो गुना हो जाएगा तीन से काटने पर, और यहाँ पर छह, तीन से काटने पर तीन बचेगा। तीन गुणे पांच पंद्रह होता है, पांच गुणे सात करोगे तो एक सौ पांच आएगा। अनुपात में देखें तो दो और ये ग्यारह को मल्टीप्लाई करने पर बाईस आता है, बाईस को आठ से मल्टीप्लाई करोगे तो वन सेवेंटी सिक्स आएगा। अब आप बताइए कि यहां से आपका प्रिंसिपल क्या है, तो आपका जवाब होगा प्रिंसिपल है एक सौ पांच यूनिट, अमाउंट है वन सेवेंटी सिक्स यूनिट। तो क्या हम यहां पर सीआई का वैल्यू निकाल सकते हैं, जो कि इन दोनों का अंतर होगा इकहत्तर यूनिट का। सवाल में इकहत्तर यूनिट का वैल्यू दिया हुआ है जो कि है तीन सौ पचपन, यानी कि कहीं ना कहीं इसमें जो वैल्यू है वो पांच मल्टीप्लाई हो रहा है, पांच गुना हो रहा है। अगर ये पांच गुना हो रहा है तो इसमें भी पांच गुना करोगे तो पांच सौ पच्चीस रुपया, पांच सौ पच्चीस रुपया हो जाएगा आपका प्रिंसिपल। और इसमें भी पांच गुना करने पर कहीं आपका वैल्यू आ जाएगा कि यहां से आपका अमाउंट कितना है। तो अगर पांच गुने करना है तो उसका मतलब दस मल्टीप्लाई करके दो से आधा करना, यानी कि रुपीज आठ, ठीक है। फिर आपका आगे जाएगा एक, तो आठ सौ अस्सी रुपया जो है ये आपका बन जाएगा टोटल वैल्यू किसका, तो अमाउंट का। यहां तक बातें क्लियर हो गई, ठीक है। तो यहां से हम समझ रहे हैं कि अगर रेशियोस अप्रोच से हमें सॉल्व करना है compound interest, तो इसके प्रश्नों को कैसे सॉल्व करना है ये हम यहां पर सीख रहे हैं। चलिए अब यहां पे इसको मैं यहां पर रोकता हूं। अब मैं आपको लेकर चलूंगा compound interest के तीसरे और मोस्ट इफेक्टिव तरीके में, जो कि है सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का फॉर्मूला, ठीक है। तो सक्सेसिव परसेंटेज चेंज के फॉर्मूले से एक बार मैं आपको बता देता हूं compound interest को कैसे हम सॉल्व करते हैं। देखिए थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया कि हम अमाउंट और प्रिंसिपल के फॉर्मूले को इस तरीके से लिख सकते हैं, principal into hundred plus R divided by hundred whole के पावर एन, ठीक। सक्सेसिव परसेंटेज चेंज में हमने ये चीज पढ़ के रखा हुआ है कि अगर दो बार किसी चीज को हम एक बार बढ़ाया फिर एक बार और बढ़ाया तो उसका फॉर्मूला कुछ ऐसा दिखता है कि फाइनल वैल्यू होता है जो कि इनिशियल वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय हो जाता है hundred plus x by hundred और मल्टीप्लाइड बाय यहां पे आता है hundred plus y by hundred. ये होता है सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का फॉर्मूला कि अगर आप किसी चीज को एक्स परसेंट से चेंज कर रहे हैं फिर वाई परसेंट से चेंज कर रहे हैं तो फॉर्मूला कुछ इस तरीके से दिखता है, जिसमें कि अगर आप एक बार में इनिशियल वैल्यू से फाइनल वैल्यू में जाना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली परसेंटेज नेट का फॉर्मूला लगा सकते हैं, जो कि होता है x plus y plus X Y by hundred, यही फॉर्मूला होता है। तो अगर मैं इस फॉर्मूले में ऊपर वाला जो फॉर्मूला है इसमें n equal to to डाल देते हैं, क्या करेंगे हम यहाँ पे n equal to to डाल देते हैं। n equal to to डालने पर क्या होगा, ये फॉर्मूला चेंज हो जाएगा इस तरीके से, amount is equal to principal into hundred plus R divided by hundred का होल स्क्वायर। और होल स्क्वायर का मतलब क्या होता है कि इस चीज को दो बार मल्टीप्लाई करना, मतलब एक बार ये मल्टीप्लाई होगा और एक बार और मल्टीप्लाई होगा तो hundred plus R by hundred होगा। क्लियर, ऐसा लिख सकते हैं। अब इसको देखिए फॉर्मूले को और इसको देखिए, यहां पर प्रिंसिपल का काम कौन कर रहा है, यहां इनिशियल वैल्यू कर रहा है, और फाइनल वैल्यू का काम कौन कर रहा है, तो अमाउंट कर रहा है। आपने एक बार एक्स परसेंट से चेंज किया तो एक्स परसेंट का काम यहां पे आर प्रतिशत से बढ़ाना है, और यहां से वाई परसेंट चेंज किया तो वाई परसेंट का मतलब यहां से आर परसेंट को बढ़ाना है। तो इसका मतलब ओवरऑल यदि हम इस फॉर्मूले को और इस फॉर्मूले को चेंज करें तो यहां पे परसेंटेज नेट चेंज जो आएगा, यानी कि कंपेयर करें तो एक्स का वैल्यू भी आर है, वाई का वैल्यू भी आर है, तो आर प्लस आर यानी कि टू are हो जाएगा, प्लस आर इंटू are होगा यानी कि आर का स्क्वायर हो जाएगा और डिवाइडेड बाय हंड्रेड हो जाएगा। तो ये आपका सक्सेसिव परसेंट चेंज हो गया। अब यहां से आप मुझे एक बात बताइए कि ये जो ओवरऑल चेंज होता है ये आपको इनिशियल वैल्यू से फाइनल वैल्यू का चेंज बताता है। अगर इनिशियल वैल्यू से फाइनल वैल्यू का चेंज इतना वैल्यू है तो यहां से इनिशियल वैल्यू से फाइनल वैल्यू और यहां से इनिशियल वैल्यू से फाइनल वैल्यू क्या है, यहां से प्रिंसिपल से जो आप बढ़ाते हो उसी को तो compound interest कहते हैं। मतलब आपको कुछ नहीं करना है, compound interest में आपको बस इतना परसेंटेज निकालना है प्रिंसिपल का, तो आपका जो है वैल्यू डायरेक्टली निकल के आ जाएगा कि compound interest कितना है। बात समझ में आ गई? चलिए एक बार मैं आपको थ्री इयर्स के लिए भी इसका फॉर्मूला बता देता हूं, फिर मैं आपको सारी चीजें वैल्यूज से भी समझाऊंगा कि मैंने अभी जो चीजें एक्सप्लेन की वो क्या है। अगर समझ में नहीं आ रहा तो घबराइए मत, मैं सारी चीजें आपको डिटेल में समझाऊंगा और इसका टेबल भी आपको बनवाऊंगा जिससे तुरंत विद इन सेकेंड्स आप सवालों को सॉल्व कर सकें। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें एक और वैल्यू मैं आपको बता देता हूं थ्री इयर्स का। चलिए अब देखते हैं थ्री इयर्स में क्या होता है। अब यहां पर जब आपको तीन इयर्स की बात हो रही है तो यहां पर समझना होगा कि अमाउंट जो होता है वो principal into one plus R by hundred whole to the power N, इस तरीके से फॉर्मूला दिखता है, जिसको हम रीअरेंज करके क्या लिख सकते हैं, यहां पर हम लिख सकते हैं hundred plus R by hundred. तो मैंने कहा कि भाई अगर एन इक्वल टू थ्री है, एन बराबर हमने क्या किया, तीन कर दिया, एन बराबर जैसे ही मैंने तीन किया तो यहां से अमाउंट बराबर हो जाएगा principal into hundred plus R और होल के पावर में यहां पर कितना रहेगा, तो यहां पर तीन हो जाएगा। क्लियर? और तीन का मतलब यह है कि आप इस चीज को तीन बार गुणा कर रहे हैं। तीन बार गुणा करने का मतलब एक बार इस तरीके से गुणा, एक बार यहां पर, एक बार और hundred plus R by hundred होगा, एक बार और hundred plus R by hundred आ जाएगा। क्लियर?
यहां तक बातें समझ में आ गई। अब जैसे ही हमने इसको तीन बार गुणा किया तो अब आपको याद आ रहा होगा सक्सेसिव परसेंटेज चेंज के तीन बार वैल्यू को चेंज करने का फॉर्मूला, क्योंकि तीन बार वैल्यू को चेंज करने पर क्या होता है, जैसे फाइनल वैल्यू है, ये इनिशियल वैल्यू का क्या होता है, hundred plus x by hundred एक बार आता है, और यहां से hundred plus y by hundred इस तरीके से आता है, और एक बार और यहां पे कुछ मल्टीप्लाई होता है तो hundred plus z divided by hundred इस तरीके से आता है। तीन बार वैल्यू को हम चेंज करते हैं उसके बाद, ठीक है। तो जैसे ही हम तीन बार इस चीज को चेंज करें तो यहां से परसेंटेज नेट चेंज का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं, जो कि होता है x plus y plus x plus y plus z, ठीक, प्लस यहां से आ जाता है x y plus y z plus z x, और डिवाइडेड बाय यहां पे सौ होता है, और यहां से आगे लास्ट में आ जाता है एक्स वाई जेड, और डिवाइडेड बाय नीचे यहां पर दस हजार का वैल्यू आता है। ये हम जानते हैं अच्छे से, सक्सेसिव परसेंट चेंज में अच्छे से इस फॉर्मूले के ऊपर हमने पढ़ा हुआ है। तो जब यहां पर तीन बार वैल्यू चेंज हो रहा है तो अगेन आप देखेंगे प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य क्या बन गए हैं, तो प्रिंसिपल और अमाउंट बन गया। एक्स वाई और जेड का काम कौन कर रहा है कि आर प्रतिशत से पहले बढ़ाना, फिर आर प्रतिशत से बढ़ाना, फिर आर प्रतिशत बढ़ाना, यानी तीन बार आर परसेंट से बढ़ाना है वैल्यू को। तो तीन बार आर परसेंट से बढ़ाने का मतलब यहां पर जो टोटल ओवरऑल जो परसेंटेज नेट चेंज होगा, ये परसेंटेज नेट हो जाएगा R plus R plus R, यानी कि three R plus R square plus R square plus R square, मतलब कि three R square divided by सौ, प्लस लास्ट में आप देखेंगे आर क्यूब आर क्यूब, ठीक है, डिवाइडेड बाय दस हजार, आर क्यूब डिवाइडेड बाय दस हजार। अब इस फॉर्मूले को आप देखिए, गौर से देखिए, समझिए इस चीज को कि हम यहां पर इतना प्रतिशत निकाल रहे हैं और इतना प्रतिशत निकालने पे डायरेक्टली हमारा वैल्यू आ जाएगा कि इतना परसेंट आप प्रिंसिपल का निकालिए तो आपका compound interest निकल के आ जाएगा। क्लियर? चलिए अब मैं यहां से इस चीज को कनेक्ट करता हूं कि शुरुआती तौर में मैंने आपको जो चीजें बताई है उसको उससे हम कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। देखिए जैसे कि फॉर एग्जांपल दस परसेंट के बारे में हम बात कर रहे थे, तो यहां पहला कंडीशन मेथड वन का कंडीशन वन की बात करते हैं। तो पहले मेथड वन के कंडीशन वन में क्या था, दो साल में दस परसेंटेज। तो सक्सेसिव परसेंटेज चेंज से आप देखेंगे कि हमको पहली बार में x plus y plus x y by hundred निकालना है, मतलब कि एक्स वाई प्लस यानी कि दस परसेंट प्लस दस परसेंट, तो दो बार दस परसेंट हो गया, प्लस दस इंटू दस करोगे तो सौ होगा, डिवाइडेड बाय सौ, मतलब कि आपको ट्वेंटी वन परसेंटेज निकालना है। और जैसे ही आप इक्कीस परसेंट निकालोगे तो compound interest आ जाएगा। तो डायरेक्टली आप ट्वेंटी वन परसेंट निकालिए दस हजार का, जो कि इक्कीस सौ होगा। यदि आपको अमाउंट निकालना है तो सौ परसेंट और जोड़ देते हैं, क्योंकि प्रिंसिपल अपने आप का सौ प्रतिशत होता है, interest आपने इक्कीस दिया तो एक सौ इक्कीस परसेंट निकालोगे तो वन बारह हजार एक सौ होगा, ये बारह हजार एक सौ, ठीक है। तो बारह हजार एक सौ जो है ये आपका अमाउंट बन जाएगा। इतना हमने यहां पर आपका कंडीशन वन में आपका अमाउंट हुआ, ठीक है। और अगर आपको यहां से कोई पूछ ले C I minus S I का वैल्यू क्या है, तो compound interest सिंपल interest का जो डिफरेंस है, सिंपल interest दो साल में आप बीस परसेंट दोगे, compound interest दो साल में आप इक्कीस परसेंट दोगे, तो इन दोनों का डिफरेंस एक परसेंट हुआ और एक परसेंट वैल्यू सौ रुपया होता है, तो सी आई माइनस एस आई का वैल्यू आ गया सौ रुपया। क्लियर है? सक्सेसिव परसेंट चेंज से कैसे हमें निकालना है वैल्यूज। अब देखिए आते हैं सेकेंड वाले कंडीशन में। इसमें अब आप खुद ही बताइए, जब हम यहां पर तीन बार वैल्यू चेंज करेंगे तो दस परसेंट को दस परसेंट प्लस दस परसेंट प्लस दस परसेंट तीन बार करना होगा, तो यहां पर थर्टी परसेंटेज आ जाएगा, प्लस दस परसेंट इंटू दस परसेंट को दो दो बार मल्टीप्लाई करके तीन बार इस तरह से करना है तो तीन सौ परसेंट आएगा, और तीन सौ परसेंटेज डिवाइडेड बाय सौ करोगे तो वैल्यू आ जाएगा तीन परसेंटेज, प्लस यहां पर एक हजार आएगा दस का क्यूब डिवाइडेड बाय दस हजार, मतलब दशमलव एक प्रतिशत और देना है, मतलब टोटल 33.1 परसेंटेज देना है सक्सेसिव परसेंट चेंज के फॉर्मूले से। इतना परसेंटेज दोगे तो आपका compound interest आ जाएगा, जो कि आप देख पा रहे हैं यहां पर दस हजार का इतना परसेंट आपका वैल्यू है। यदि आपसे कोई पूछे अमाउंट कितना देना है तो इसमें सौ प्रतिशत जोड़ देना, और सौ प्रतिशत जोड़ोगे तो एक सौ तैंतीस दशमलव एक प्रतिशत आएगा, जो कि यहां पर इतना वैल्यू हो जाएगा अमाउंट का। यदि आपसे कोई पूछे कि बताओ भाई सी I S I का डिफरेंस क्या है, तो तीन वर्ष में दस प्रतिशत ब्याज की दर से साधारण ब्याज यानी कि सिंपल interest दस परसेंट दस परसेंट दस परसेंट के हिसाब से तीस परसेंट होता है। तो जैसे ही आप इन दोनों का अंतर निकालेंगे तो इन दोनों का डिफरेंस 3.1 परसेंट आ रहा है, तो आप देख सकते हैं कि 3.1 परसेंटेज इतना होता है और सी I S I का डिफरेंस इतना ही आया। ठीक, चलिए ये तो समझ में आ गया। आगे वाला कंडीशन देखेंगे, यहां से अगर इसका वैल्यू आपको निकालना है, ठीक है, तो यहां पर आपका चार वर्षों की बात हो रही है, तो अब चार वर्ष का फॉर्मूला तो मैंने आपको नहीं बताया, लेकिन आपको यह पता है कि मैंने आपको गोल्डन रेशियो बता के रखा है, तो गोल्डन रेशियो के जरिए आप अपने आप से फॉर्मूला बना सकते हैं। कैसे? क्योंकि पहली बार में आपका आर प्रतिशत लगता है तो मैं यहां पे चार आर लिखूंगा। दूसरी बार में क्या करेंगे, छह से मल्टीप्लाई करेंगे आर बटे सौ को, यानी आर स्क्वायर बटे सौ को, क्योंकि अब इसका आर परसेंट हो गया। अगले बार में चार निकालेंगे और यहां पर इसका आर क्यूब कर देंगे, आर क्यूब के बाद नीचे यहां पर दस हजार हो जाएगा, और लास्ट वाले में आप क्या करेंगे, आर के पावर फोर लिखेंगे, और आर के पावर फोर के साथ आपको क्या करना होगा, सौ का क्यूब कर देना होगा। क्योंकि देखिए पहली बार जब आर परसेंट निकाल रहे हैं तो चार से मल्टीप्लाई, अगले बार छह से मल्टीप्लाई उसका आर परसेंट निकाल के, अगले बार इसका आर क्यूब से मल्टीप्लाई, अगले बार इससे एक। तो अगर मैंने आपको ये फॉर्मूला बताया तो फॉर्मूला आया भी किससे, तो ये गोल्डन रेशियो से ही बना हुआ है, ठीक। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि गोल्डन रेशियो जो है वहीं तक सीमित रहता है जहां पे आपका रेट ऑफ interest जो है हर साल सेम रहे और चेंज ना हो। लेकिन सक्सेसिव परसेंट चेंज आपको वहां भी हेल्प करता है जहां पे आपका रेट ऑफ interest चेंज होता रहता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये वाला कंडीशन जो था, इसके बाद वाला कंडीशन जो मैंने आपको बताया था, इस कंडीशन में आप देख रहे हैं पांच परसेंटेज फिर छह परसेंटेज प्लस सात परसेंटेज, गोल्डन रेशियो फेल हो गया। लेकिन यहां पर सक्सेसिव परसेंट चेंज फेल नहीं होगा, यहां पर सक्सेसिव परसेंट चेंज आप यूज कर सकते हैं। फॉर्मूला क्या है, तो x plus y plus z plus x y plus y z plus z x डिवाइडेड बाय हंड्रेड, और लास्ट में आपका आ जाएगा X Y Z divided by दस हजार। इस फॉर्मूले के तहत आप क्या कर सकते हैं, आप देखेंगे कि एक्स और वाई और जेड को जोड़ोगे तो पांच प्लस छह प्लस सात, पांच प्लस छह प्लस सात यानी कि कितना हो गया अट्ठारह परसेंट। तो यहाँ पांच, यहाँ छह, यहाँ सात डालोगे तो अट्ठारह परसेंटेज आएगा, ठीक। इसके बाद क्या आएगा, यहाँ से पांच इंटू छह, पांच इंटू छह करोगे तो तीस आएगा क्योंकि यहाँ एक्स वाई है। फिर सिक्स इंटू सेवन यानी फोर्टी टू आएगा, और सेवन इंटू फाइव करोगे तो कहीं ना कहीं थर्टी फाइव आएगा, और डिवाइडेड बाय हंड्रेड करना होगा। प्लस तीनों को मल्टीप्लाई करना है यानी five into six into Z आखिरी वाले वैल्यू में, तो पांच गुणे छह गुणे सात करोगे और बटे बटा में आ जाएगा दस हजार रुपया, ठीक। तो बताइए भाई इसका वैल्यू क्या आ रहा है, अट्ठारह तो सीधा का सीधा अट्ठारह यहां पर था, दशमलव शून्य है, और अगले वाले वैल्यू को देखोगे तो कहीं ना कहीं तीस प्लस पैंतीस, तीस प्लस पैंतीस पैंसठ हो गया, पैंसठ में इतना जोड़ोगे तो एक सौ सात आ रहा है, बटे में सौ है, एक सौ सात बटे सौ मतलब एक दशमलव शून्य सात। आखिरी वाले वैल्यू को देखेंगे तो एक शून्य को मैं यहाँ पांच और इसके दो से काट देता हूं तो यहां पर तीन बचेगा, तो इक्कीस, इक्कीस आ रहा है और एक हजार है, मतलब शून्य दशमलव शून्य दो एक आएगा। तीनों को जोड़ने पर यहाँ नौ एक शून्य और यहाँ पर नौ और एक आ रहा है, इतना प्रतिशत देना है, इतना प्रतिशत देना है। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि इसका प्रतिशत मतलब कि दो जीरोस यहां से जाएंगे प्रतिशत हटाने, दो जीरोस जाएंगे इस दशमलव को राइट साइड शिफ्ट करने, तो एक हजार नौ सौ नौ दशमलव एक आ रहा है, जो कि आपका compound interest. ये तेज है, ठीक है, ये बहुत तेज है। अगर आप इस पैटर्न से इस सवाल को सॉल्व करें तो ये कैलकुलेशन जो है कहीं ना कहीं आपका टाइम को एक मिनट के नीचे लेकर आ जाएगा एग्जाम में। क्लियर। अब इस तरीके का पैटर्न का सवाल अगर आ गया एग्जाम में तो इसमें भी compound interest लगाने के यानी कि सक्सेसिव परसेंट चेंज लगाना कौन सी बड़ी बात है, क्योंकि हमने ये देख लिया कि यहां पर जो टाइम लग रहा है वो टाइम इस तरीके से है, पहला साल, ठीक है, दूसरा साल और तीसरे साल का यहां पर तीन बटे पांच साल है। और पहले वाले टर्म में, पहले वाले टर्म में हमारे पास दस परसेंट लग रहा है, दूसरे वाले में दस परसेंट और तीसरे वाले में छह परसेंट लग रहा है। तो दस परसेंट, दस परसेंट, छह परसेंट का सक्सेसिव निकालिए। तो सक्सेसिव लगाने के बाद दस प्लस दस प्लस दस यानी कि यहां पर हो जाएगा छब्बीस प्लस इसको मल्टीप्लाई करेंगे दो दो को और डिवाइडेड बाय सौ करना होता है सेकंड वाले टर्म में, तो आप देखेंगे दस प्लस दस इंटू दस सौ हो गया, प्लस साठ प्लस साठ करोगे एक सौ बीस प्लस सौ यानी कि दो सौ बीस आ रहा है यहाँ पे। और आखिर वाले वैल्यू में तीनों को मल्टीप्लाई करना है तो छह सौ, छह सौ सिक्स हंड्रेड, क्योंकि सिक्स इंटू हंड्रेड है तो सिक्स हंड्रेड डिवाइडेड बाय दस हजार आ जाएगा वैल्यू। क्लियर। अगर मैं इस सौ को काटूं तो ऊपर वाला वैल्यू जो है यह बन जाएगा दो दशमलव दो, दो दशमलव दो बन जाएगा यहां से। इसका वैल्यू यदि हम देखें तो दो जीरोस कट गए, इसका शून्य दशमलव शून्य छह आ रहा है, मतलब ओवरऑल कितना हो गया छब्बीस प्लस दो यानी अट्ठाईस, और यहां पर दो और छह बचा हुआ है, इतना प्रतिशत। तो बताइए इतना प्रतिशत आपको निकालना है, तो ये सारी कैलकुलेशन जो है जो आपका गोल्डन रेशियो परमिट नहीं करती, उस चीज को आप यहां पर सक्सेसिव परसेंट चेंज से 10, 10 और 6 के प्रतिशत से बहुत आसानी से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहां पर 28.26% डायरेक्टली निकालोगे 10,000 का, जो कि अट्ठाईस दो हजार आठ सौ छब्बीस होता है। और अगर आपको अमाउंट निकालना है तो इसमें 100% जोड़ देना, क्योंकि प्रिंसिपल को ही जोड़ना पड़ता है, और अगर interest इतना है, प्रिंसिपल अपना 100% है, एक सौ अट्ठाईस दशमलव दो छह प्रतिशत जो है आपका अमाउंट हो जाएगा। क्लियर? यहां तक सारी बातें क्लियर हो गई। चलिए अब मैं यहां से आपको ले चलता हूं कुछ सवालों में, और सवालों में जाने के पहले कुछ रिजल्ट्स को आप नोट डाउन करके रख सकते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं, जो मैं आपको इसके जरिए बताना चाहता हूं। यहां पर जो कैलकुलेशंस है इसके जरिए मैं आपको कुछ रिजल्ट्स बताना चाहता हूं, ठीक है। आप देखेंगे कि अमाउंट जो बना पहले वर्ष का, दूसरे वर्ष का, तीसरे वर्ष का, ठीक है। अगर मैं इसको एक बार जोड़ लेता हूं, इन सभी वैल्यूज को एक बार जोड़ दूं तो ये बन जाएगा 210। कितना हो जाएगा? 210 हो जाएगा। अगर मैं इसको जोड़ दूं तो 300 प्लस 30 प्लस 1 यानी कि 331 हो रहा है। यहां पर टोटल वैल्यू कितना आ रहा है? 331 आ रहा है, ठीक है। तो अगर मैं ये पूछूं आपसे कि पहले वर्ष का compound interest कितना था, तो आपका जवाब होगा 1000 होगा। केवल फर्स्ट ईयर का है ये, ओनली फॉर फर्स्ट ईयर की बात कर रहे हैं। सेकेंड ईयर की बात करूं तो ये हो जाएगा 1100। तीसरे ईयर की बात करूं तो ये हो जाएगा 1210। चौथे ईयर की बात करूं तो बन जाएगा 1331। ये only for first year, only for second year और only for third year and only for fourth year है। यदि आप फर्स्ट और सेकंड का रेशियो देखें, यहां से इन दोनों का जो रेशियो है वो दस अनुपात ग्यारह है, मतलब इन दोनों का रेशियो, अगर इन दोनों का रेशियो निकालोगे तो ये भी दस अनुपात ग्यारह का है। इन दोनों का रेशियो लिखोगे तो 121 से काटोगे तो ये भी दस अनुपात ग्यारह का ही बनेगा। एक चीज आपको नोट करके रखना है कि compound interest जो केवल फर्स्ट ईयर का होता है, जो केवल सेकेंड ईयर का होता है और जो केवल थर्ड ईयर के लिए होता है और जो केवल फोर्थ ईयर के लिए होता है, ये compound interest का रेशियो दस अनुपात एक में, यानी कि जितना रेट ऑफ interest है उतने प्रतिशत से ये वैल्यू बढ़ता है। तो ये और एक तेज तरीका है कि आप compound interest को कैसे कैलकुलेट करें। अगर आप अमाउंट भी देखते हैं, यहां से अमाउंट की अगर मैं बात करूं तो अमाउंट जो है जीरो ईयर्स में, ठीक है, अमाउंट जो जीरो ईयर्स में है उसी को हम प्रिंसिपल कहते हैं। तो प्रिंसिपल कितना है? दस हजार है, इसी को हम प्रिंसिपल कहते हैं ना। अगर मैं पूछूं कि अमाउंट जो फर्स्ट ईयर के बाद हुआ, अमाउंट जो फर्स्ट ईयर के बाद हुआ वो होता है प्रिंसिपल प्लस interest. तो प्रिंसिपल कितना है? दस हजार, इसमें इतना जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा? दस हजार, ग्यारह हजार, ठीक। इसमें भी अगर आप रेशियो देखेंगे तो दस अनुपात ग्यारह का बन रहा है, यानी ये दस परसेंट से बढ़ रहा है, ठीक। अगर मैं अमाउंट फॉर सेकेंड ईयर के बाद की बात करूं तो सेकेंड ईयर में आपका टोटल ब्याज जो है वो एक हजार प्लस एक हजार एक सौ है, इन दोनों को जोड़ दूं और प्रिंसिपल को जोड़ दूं तो एक हजार, बारह हजार एक सौ आएगा। इसमें भी आप देखेंगे तो हमने इसको दस परसेंट से बढ़ाया है, दस परसेंट से बढ़ाने का मतलब वैल्यू जो है वो दस अनुपात ग्यारह में।
अगर अमाउंट फॉर थर्ड ईयर की बात करूं तो प्रिंसिपल इतना था दस हजार, इसमें इन तीनों को अगर मैं जोड़ दूं तो तीन तीन एक आ रहा है, मतलब one three three one zero है। और इसके साथ अमाउंट फॉर फोर्थ ईयर हमने ऑलरेडी निकाला हुआ, ये वन फोर सिक्स फोर वन है। तो आप इस चीज को बड़े-बड़े अक्षरों में लिख के रखेंगे कि केवल फर्स्ट ईयर का interest, सेकेंड ईयर का interest ओनली, पूरे compound interest for one year नहीं कह रहा हूं मैं, compound interest for first year कह रहा हूं कि पहले साल का compound interest, दूसरे साल का compound interest, तीसरे साल का compound interest और फोर्थ ईयर का compound interest Geometric progression में होते हैं। अमाउंट जो होता है ये भी Geometric progression में होता है, लेकिन compound interest जो पूरे के पूरे एक साल का आया, compound interest जो पूरे के पूरे दो साल का आया, ये Geometric progression में नहीं होता। क्योंकि अगर आप देखेंगे कि पहले साल का compound interest कितना है, एक सा-, एक हजार है, दूसरे साल का compound interest कितना है तो दो हजार एक सौ। तो यहां पर क्या ये interest इसमें बढ़ रहा है, दस परसेंट से नहीं बढ़ रहा है, क्योंकि यहाँ एक हजार है और दो साल का पूरा कंबाइन करोगे तो दो हजार एक सौ आएगा, तीन साल का पूरा कंबाइन करोगे तो तीन हजार तीन सौ एक आएगा। तो यहां से आपको दो रिजल्ट जो लिखना है वो आप लिख के रह-, रख सकते हैं कि compound interest जो होता है, compound interest for first year, ठीक है, और compound interest for second year, compound interest for third year और compound interest for fourth year, ठीक है, इसका ratio amount for first year, amount for second year, amount for third year, amount for fourth year and so on, इसका जो रेशियो होता है वो होता है one is to one is to K square, one is to K, ठीक है, इसके बाद आएगा रेशियो में आ जाएगा के स्क्वायर, इसके बाद आ जाएगा के क्यूब, जिसमें ये के क्या है, के का वैल्यू है भाई, के का वैल्यू है हंड्रेड प्लस आर बटा हंड्रेड, हंड्रेड प्लस आर बटा हंड्रेड, यानी इस अनुपात में वैल्यू बढ़ते रहता है। क्योंकि आप देखेंगे कि इन दोनों में जो वैल्यू बढ़ा वो दस परसेंट से बढ़ा, यानी आर परसेंट से बढ़ा। तो अगर ये वन है तो ये हो जाएगा हंड्रेड प्लस आर बटा हंड्रेड हो जाएगा, जिसका फ्रैक्शनल वैल्यू से आप और आसानी से इसको तेजी से लिख सकते हैं। तो अगला वैल्यू जो हो जाएगा वो हो जाएगा हंड्रेड प्लस आर बटे हंड्रेड का होल स्क्वायर, ठीक। केवल compound interest for first year, second year, third year होता है, लेकिन फॉर वन ईयर की अगर बात करूं, यानी compound interest for one year, for two years, for three years, for fourth year नहीं होता इस रेशियो में, ठीक। और यहां से हंड्रेड प्लस आर बटे हंड्रेड का होल क्यूब, ठीक, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। चलिए अब एक इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको यहां पर बताना चाह रहा था, ये जो compound interest जो हमने ये देख लिया फॉर्मूले सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का, और यहां से इसका फॉर्मूला देख लिया सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का, तो इसका आप टेबल बना के रख सकते हैं।
टेबल क्या है, ये वाला टेबल आप इसको बना के रखेंगे यहां पर कि compound interest using successive percent change, क्रमिक प्रतिशत परिवर्तन का उपयोग करते हुए चक्रवृद्धि ब्याज जब आप सॉल्व कर रहे हैं तो देखिए सवाल जो है वो अलग-अलग परसेंटेज पे आ सकता है। ज्यादातर चांसेस होता है कि 1 से 15 परसेंटेज में फंसे सवाल 20% तक भी जा सकता है। तो अगर आपको 2 वर्षों की बात हो रही है तो दशमलव के पहले इसका दुगना कर देना, यानी 1 का दुगना 2, और दशमलव के आगे इसका स्क्वायर कर देना तो 0 1 ये हो जाएगा, ठीक। अगर आपको 6% के बारे में क्वेश्चन आया तो आपका फॉर्मूला क्या था, two R plus R square बटा हंड्रेड हमारा फॉर्मूला है। तो क्या करेंगे, आर का दुगना कर देंगे तो कितना आएगा, आर का दुगना आ जाएगा 12, ठीक है, और दशमलव के आगे आर का स्क्वायर कर दोगे तो 36 आ जाएगा। ये हमारा इतना प्रतिशत हमारा हो जाएगा 6% वाले केस में। और दूसरे आगे वाले केस में अगर आपको चाहिए ये वैल्यू चाहिए तो क्या करेंगे, आ, 6 को 3 गुना करेंगे तो 18 आएगा, प्लस 6 का स्क्वायर होता है 36 और 36 को 3 बार मल्टीप्लाई करोगे तो 108 आएगा, 108 बटा 100 हो जाएगा, ठीक, प्लस 6 का क्यूब 216 होता है तो 216 डिवाइडेड बाय 10,000 आएगा। इन तीनों को जोड़ने पर क्या वैल्यू आएगा, पहले वाले का 18, अगले वाले का 1.08, अगले वाले में 216 है तो यहां पर 0.0216 आएगा, ठीक। इसको अगर जोड़ लिया जाए तो यहां 19, यहां 10 और यहां पे 16 आ रहा है, तो इतना प्रतिशत निकालना है। आप देखिए कि 6% में और 3 वर्ष में जो वैल्यू है वो कितना है, उन्नीस दशमलव एक शून्य छह एक छह। तो आपको बस सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का फॉर्मूला निकालना है, तो ये सारे टेबल जो है वो आपका बन जाएगा। अगर आपकी याद करने का क्षमता ज्यादा है तो आप टेबल को याद भी कर सकते हैं और आपका कैलकुलेशन बहुत तेज हो जाएगा। लेकिन अगर आप याद नहीं कर पाते तो केवल सक्सेसिव परसेंटेज चेंज, केवल इतना ही फॉर्मूला याद रखिए, उससे ये सारे वैल्यूज विद इन सेकंड्स निकल जाते हैं और क्वेश्चन भी बहुत आसानी से सॉल्व हो जाता है। चलिए अब मैं यहां से आपको पूरा थ्योरी कंप्लीट हो गया, कुछ सवालों के जरिए मैं यहां पर कुछ सवाल देखूंगा, ठीक है, 5-6 सवाल, उसके बाद फिर इस वीडियो को रोकेंगे हम और नेक्स्ट वीडियो में पूरे के पूरे क्वेश्चंस को ही मैं कंटिन्यू करूंगा। तो देखिए मैंने आपको शुरुआती तौर पे बताया कि इस वीडियो में हो सकता है मैं सवाल भी ना कराऊं, क्योंकि यहां पर पूरा थ्योरी पार्ट ही मैं आपको बता रहा हूं। देखिए अल्बर्ट आइंस्टीन जैसे बड़े वैज्ञानिक ने बोला है compound interest को 6 यानी कि आठवां अजूबा कहा है, एट्थ वंडर ऑफ the world कहा है, तो इसमें कुछ बात होगी तभी तो एट्थ वंडर कहा है, ठीक है। तो अगर ये बात आप जानते हैं कि अगर इतने बड़े वैज्ञानिक ने इसके ऊपर कुछ इतनी बड़ी बात कही तो एक तरीका कैसे हो सकता है इसको सॉल्व करने का, इसलिए मैंने आपको बहुत सारे तरीके बताए हैं। तो अब मैं आपको यहां से ले के चलता हूं कुछ सवालों में, यहां से हम देखते हैं। देखिए पहला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, a man borrowed 4000 rupees at 15% compound interest. At the end of each year he pays back 1500 rupees. How much amount should he pay at the end of third year to clear all his debts? तो 15% चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर 4000 रुपए का जो है उधार लेता है एक व्यक्ति और 1500 रुपए का भुगतान देता है। तीसरे वर्ष के अंत में कितना राशि का भुगतान किया जाना चाहिए, ओवरऑल आपसे पूछ रहा है।
तो यहां से देखिए इसको चार हजार रुपया इसने लिया था, अगर इसमें पंद्रह परसेंटेज का इसे ब्याज देना है तो पंद्रह परसेंटेज ब्याज देने का मतलब है इसका पंद्रह प्रतिशत, जो कि कितना हो जाएगा तो छह सौ रुपया हो जाएगा। मतलब यहां से छियालीस सौ रुपया उसको देना होगा अमाउंट। अगर यहां से वो पंद्रह सौ रुपए लौटा देता है पहले वर्ष के अंत में, तो सेकेंड वर्ष के स्टार्टिंग में उसका जो अमाउंट बचेगा वो इसमें से पंद्रह सौ माइनस करके बचेगा, जो कि कितना है तो थर्टी वन हंड्रेड है, इतना रुपया उसका बैलेंस रहेगा। ठीक, अब इसमें फिर से इसे पंद्रह परसेंटेज देना है तो पंद्रह परसेंटेज कितना होता है, दस परसेंटेज तीन सौ दस होगा और उसका पांच परसेंट निकालोगे तो एक सौ पचपन आ जाएगा। मतलब कुल मिला के देखा जाए तो पंद्रह परसेंटेज का मतलब कितना हो गया, फोर सिक्सटी फाइव वैल्यू जो है इतना इसका पंद्रह परसेंटेज का वैल्यू हो जाएगा। अब इतना वैल्यू और अगर इसमें जोड़ेंगे तो वैल्यू आ जाएगा तीन हजार पांच सौ पैंसठ रुपया। इतना वैल्यू इसे जोड़ना होगा कहीं ना कहीं, अगर सेकेंड ईयर के एंड पे अमाउंट इतना देना होगा। अगर मैं इसमें पंद्रह सौ और माइनस करूं, पंद्रह सौ और माइनस करने पर जो वैल्यू बचेगा तीसरे साल के शुरुआती तौर पे वो हो जाएगा इसमें पंद्रह सौ माइनस करना यानी बीस हजार यानी दो हजार पैंसठ रुपया। इसका पंद्रह परसेंटेज और देना है, अगर इसका पंद्रह परसेंट और वैल्यू हमें देना है तो इसका वैल्यू बताइए कि अब इसका पंद्रह परसेंट बढ़ाने के बाद वैल्यू क्या आएगा। तो अब देखिए थोड़ा स्मार्टली सोचिए कि वैल्यू क्या होगा। इसमें मुझे 1.15 मल्टीप्लाई करना है, 1.15 क्योंकि पंद्रह परसेंट का मल्टीप्लाई करने का मतलब इतना ही वैल्यू होगा। तो ऑप्शन देख के बताइए कि क्या वैल्यू आएगा। देखिए अगर मैं इसका दस परसेंटेज जोड़ूं तो दो सौ छह दशमलव पांच होगा और पांच परसेंटेज और जोड़ना मतलब इसका आधा जोड़ना तो एक सौ तीन दशमलव दो पांच जोड़ना हो जाएगा। तो टोटल तेईस सौ के आसपास वैल्यू आएगा। इन तीनों को जोड़ने पर लास्ट में सेवन फाइव आएगा दशमलव में, और ये छह प्लस पांच होता है ग्यारह प्लस तीन करोगे तो चौदह आएगा, एक कैरी फॉरवर्ड, यहां पे सात आएगा और लास्ट में इसको जोड़ने पर ट्वेंटी थ्री आ रहा है। तो twenty three point twenty three seven four point seven five यानी ए जो है सवाल का सही उत्तर होगा। देखिए कैलकुलेटिव है और आप SSC का एग्जाम दे रहे हैं तो आपको कहीं ना कहीं कैलकुलेशन जो है वो मिलेगा सवाल में, लेकिन उस कैलकुलेशन को भी इजी करना है तो आपको ये सारी तरीके जो मैंने अभी नंबर्स लिखा वो आपको समझ में आना चाहिए। मेथड वन कंडीशन सिक्स में मैंने यही सवाल कराया कि पर ईयर अगर आप कुछ वैल्यू को रिटर्न कर रहे हैं तो उसमें से प्रिंसिपल में से डायरेक्ट माइनस हो जाता है। उसमें भी अगर आपको टोटल राशि डायरेक्टली निकालने को कहा गया तो आप डायरेक्टली देखेंगे कि interest जोड़ने के बाद इतना अमाउंट हुआ, पंद्रह सौ माइनस किया तो इतना वैल्यू, क्योंकि ये वैल्यू क्या है, ये है आपका अमाउंट प्लस यानी principal plus interest total value इतना है। तो इसमें compound interest लगाओगे तो पंद्रह परसेंट बढ़ाना है तो three hundred three five six five हो गया। इसमें पंद्रह सौ फिर माइनस करोगे तो दो हजार पैंसठ बचा। इसमें पंद्रह परसेंट माइनस यानी कि बढ़ाने के बाद वैल्यू इतना आ रहा है तो इतना ही वैल्यू आपको देना होगा, ठीक है, तीन वर्ष के अंत में। चलिए अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है, यहां से सॉल्व करना है। compound interest जो है वो अट्ठारह महीने में कैलकुलेट करना है दस प्रतिशत पर एनम के हिसाब से, और अट्ठाईस सौ रुपए जो है ये आपका आ, आ, इस पर कितना compound interest लगेगा बताना है। अब आप बताइए भाई अट्ठारह महीने का मतलब क्या होता है। अट्ठारह महीने को यदि मैं ब्रेक करूं तो आप इसको दो हिस्से में ब्रेक कर सकते हैं, बारह महीना और छह महीना। अट्ठारह महीने को मैंने दो हिस्सों में बांट कर दी और ये दस प्रतिशत पर एनम दिया है, यानी कि टेन परसेंटेज पर एनम दिया हुआ है। तो दस परसेंटेज पर एनम मतलब बारह महीने का दस परसेंट होगा, तो यहां से ये दस परसेंटेज हो जाएगा, करेक्ट। साथ ही साथ अगर ये छह महीने की बात हो रही है तो यहां पर पांच परसेंटेज का ही ब्याज लगेगा। तो अब आप खुद ही बताइए कौन सा अप्रोच से सॉल्व करना है। सबसे बेस्ट तरीका है कि आप सक्सेसिव परसेंटेज चेंज लगाए x plus y plus x y by hundred, क्योंकि इतना प्रतिशत यदि आप निकाल दें अट्ठाईस सौ का तो आपका परसेंटेज सीआई आ जाएगा कि सीआई का इतना परसेंटेज है। तो मैं यहां से फॉर्मूला लगाऊंगा, दस प्लस पांच पंद्रह हो गया, प्लस दस इंटू पांच पचास होता है, पचास बटा सौ करोगे तो दशमलव पांच आएगा, यानी कि पंद्रह दशमलव पांच प्रतिशत इतना आपको ब्याज देना है। अब पंद्रह दशमलव पांच प्रतिशत निकालना कितना आसान है, क्योंकि देखिए अगर मैं इसका दस परसेंट निकालूं, दस परसेंटेज इसका हो जाएगा दो सौ अस्सी, और मुझे पंद्रह दशमलव पांच चाहिए तो पांच परसेंटेज और निकालना होगा जो कि हो जाएगा एक सौ चालीस, और दशमलव पांच प्रतिशत और निकालना है जो कि हो जाएगा चौदह रुपया। तीनों को जोड़ दो तो यहाँ चार, यहाँ पे तेरह और यहाँ पे चार आ रहा है, यानी फोर थर्टी फोर रुपया का जो है ब्याज देना है। तो इतनी आसान सी बात है, आप compound interest को भी परसेंटेज के लेवल तक तोड़ सकते हैं, केवल परसेंटेज के जरिए ही compound interest जो है वो सॉल्व हो जाता है पूरी तरीके से। और ये जो आखिरी तरीका मैंने आपको बताया सक्सेसिव परसेंट चेंज, बहुत इफेक्टिव तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहां दिया हुआ है compound interest on one thousand in three year at ten percent per annum. तो दस प्रतिशत ब्याज की दर से तीन वर्षों में जो compound interest अर्जित होता है वो कितना है, तो वो है thirty three, thirty three point one percentage. किसका? तो एक हजार का, एक हजार का इतना परसेंटेज निकालने पर उत्तर आ जाएगा, दो जीरोस कट हो गए तो यहां पर कितना आ रहा है तीन सौ, थ्री, थ्री हंड्रेड थर्टी वन रुपया। इतना चक्रवृद्धि ब्याज देना है तो चक्रवृद्धि ब्याज तो इतना ही होगा। तो देखिए यहां पर सवाल जो है विद इन सेकेंड्स सॉल्व हो जा रहा है, लेकिन इसका थ्योरी समझने के लिए हमको दो घंटे का समय देना है, तो पेशेंस की आवश्यकता है। पेशेंस आपको देना होगा कि ये चीज समझाया मैंने तो उसको समझने के बाद जब आप सवाल करेंगे तो एक ये क्या कितना समय लगेगा। आप इसको पांच सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं, दस परसेंट और तीन वर्ष देखकर कि thirty three point one percent इसका interest होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question. If a sum of this is invested for one year, twelve percent per annum, interest being calculated semi-annually, then what is the interest earned? तो बारह हजार पांच सौ रुपए को एक वर्ष में बारह प्रतिशत ब्याज की दर से अर्धवार्षिक रूप से जब ब्याज देते हैं तो फिर आपको बताना है ब्याज कितना लगेगा। देखिए बारह प्रतिशत जब है तो ये तो एक साल में आपका बारह परसेंट था, लेकिन जब आप इसको अर्धवार्षिक तरीके से दे रहे हैं, मतलब छह छह महीने में दे रहे हैं, तो ये दो हिस्से में बढ़ जाएगा। पहले के छह महीने में आपका छह परसेंटेज लगेगा और अगले छह महीने में आपका छह परसेंटेज लगेगा। मतलब आपका जो फॉर्मूला है उस फॉर्मूले के जरिए आप इसको सॉल्व करें तो वैल्यू एक्चुअली क्या है, एन जो है एन आपका बन गया टू, क्योंकि यहां पर एक साल का अगर हम यहां पर एन निकालते हैं अर्धवार्षिक तरीके से तो दो बन जाता है, और रेट निकालते हैं तो बारह परसेंट का आधा हो जाता है, मतलब कि छह परसेंट। अब आप खुद ही बताइए छह परसेंटेज और दो देखने के बाद क्या करना है, दशमलव के पहले छह का दुगना करना है जो कि है बारह, दशमलव के बाद छह का स्क्वायर करना है यानी कि छत्तीस परसेंट। मतलब आपको बस इतना वैल्यू निकालना है किसका, तो इसका। सवाल आसान है, मतलब बारह, ठीक है, दशमलव तीन छह प्रतिशत किसका निकालना था हमें, बारह हजार पांच सौ रुपया का। तो इसको सॉल्व करना बहुत आसान है क्योंकि आप इस चीज को समझिए कि आपको एक सौ पच्चीस से गुणा करना है। दो जीरो हटा दिया मैंने, एक सौ पच्चीस देखते साथ पांच के मल्टीपल में चल रहा है वैल्यू, तो क्या है एक सौ पच्चीस का मतलब क्या होता है, एक हजार बटे आठ होता है। तो जब एक सौ पच्चीस से मल्टीप्लाई करना है तो ज्यादा अच्छा है कि आप एक हजार से मल्टीप्लाई कर दीजिए सामने वाले वैल्यू को और आठ से डिवाइड कर दीजिए। एक हजार से मल्टीप्लाई करने का मतलब बारह, दो जीरो, दो जीरो इसके डेसिमल को हटाने में जाएंगे, एक जीरो और एक्स्ट्रा है तो यहां पर जीरो आ जाएगा और आठ से काटना, आठ से काटिए इसको, एक बार कटेगा, फिर यहां से चार आ रहा है आगे तो पांच बार कटेगा, फिर तीन आ रहा है छत्तीस यानी कि आपका चार बार कटेगा, फिर चालीस आ रहा है तो one four five, one five four five, मतलब सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो अगेन इसका मतलब आपको समझना पड़ेगा, अर्धवार्षिक रूप से जब दे रहे हैं चक्रवृद्धि ब्याज में ब्याज की दर आधी हो जाएगी और समय जो है वो दुगना हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। रेट ऑफ interest जो है चार प्रतिशत है पहले साल का, पांच प्रतिशत दूसरे साल का, छह प्रतिशत तीसरे वर्ष का, तो तीन वर्षों में आपका जो compound interest है वो कितना होगा, तो चार प्रतिशत, पांच प्रतिशत, छह प्रतिशत देखते साथ आपको क्या करना है, सक्सेसिव परसेंट चेंज लगाना है, जो कि है x plus y plus z plus x y plus y z plus z x divided by hundred plus यहां से x y z divided by दस हजार, ये वैल्यू आएगा। क्लियर? तो x plus y plus z जब किया जा रहा है तो चार प्लस पांच प्लस तीन करो, छह करोगे तो कितना आ जाएगा, यहां से इसका वैल्यू आ जाएगा पंद्रह परसेंट। ठीक, प्लस चार इंटू पांच करोगे तो बीस आएगा, प्लस पांच इंटू छह करोगे तो तीस आएगा, प्लस छह इंटू चार करोगे तो चौबीस आएगा, इसमें डिवाइडेड बाय हंड्रेड करना है अपने को। ठीक, प्लस लास्ट में चार इंटू पांच इंटू छह डिवाइडेड बाय दस हजार भी करना है एक बार, तो इस चीज का ध्यान रखना। सॉल्व करते हैं भाई वैल्यू को, तो देखिए टोटल ओवरऑल परसेंटेज कितना लगेगा, पंद्रह परसेंटेज लग गया। अब इसका वैल्यू देखेंगे तो बीस प्लस तीस होता कितना है, तो पचास होता है, पचास में चौबीस जोड़ोगे तो सेवेंटी फोर होगा, लेकिन डिवाइडेड बाय सौ है तो जीरो पॉइंट सेवन फोर आ जाएगा। लास्ट में देख रहे हैं चार इंटू पांच इंटू इतना है तो जीरो से एक पांच और यहाँ का दो कट जाएगा तो बारह बच रहा है और हजार है नीचे, तो zero point zero one two value आएगा। इन तीनों को जोड़ने पर यहाँ पर सेवन फाइव टू और पंद्रह इतना परसेंटेज निकालना है। और किसका परसेंटेज, जब हजार का परसेंटेज निकालना है और दस हजार का परसेंटेज निकालना है तो बहुत सिंपल है कि दो जीरोस तो इसके दो जीरोस जो है वो परसेंटेज को हटाने में जाएंगे और दो जीरोस जो है डेसिमल को शिफ्ट कर देंगे आगे, यानी one five seven five two point two जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर?
एक आखिरी सवाल देखते हैं। सिंपल interest जो है वो यहाँ पर बीस हजार रुपया में तीन वर्ष की दर से अगर इतना रुपया मिला तो compound interest कितना होगा। अगर बीस हजार रुपया में सात हजार दो सौ रुपया मिल रहा है तो आपको बताना क्या है कि इसी दरमियान में आपका जो interest है वो कितना होगा अगर चक्रवृद्धि ब्याज के रूप से कैलकुलेट होता। तो आप बताइए कि यहां से तीन वर्ष में आपने इतना ब्याज कमाया, तो एक वर्ष में आप कितना ब्याज कमाएंगे, सेवेंटी टू हंड्रेड डिवाइडेड बाय तीन, जो कि कितना है टू फोर डबल जीरो, इतना ब्याज आप कमा रहे हैं। तो रेट ऑफ interest यदि मैं बोलूं, क्योंकि देखिए सिंपल interest में आप इतना कमा रहे हैं, तो सिंपल interest का रेट कैसे निकलता है कि एक वर्ष में हमने जो ब्याज कमाया वो मूलधन का जितना परसेंटेज है वही आपका रेट ऑफ interest होता है। तो twenty four hundred divided by बीस हजार मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, यही होता है। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार कट गया, तो यहाँ पे बारह परसेंटेज रेट ऑफ interest हो जाएगा। बारह परसेंटेज रेट ऑफ interest देखते साथ आपको क्या करना है, तो सक्सेसिव परसेंटेज चेंज लगाना है तीन वर्षों का। तो रेट निकल के आ गया, पहली बात कि बारह परसेंटेज रेट ऑफ interest लग रहा है, और एन जो है वो कितना है, तो थ्री इयर्स है। अब इसमें सक्सेसिव परसेंट चेंज लगाओगे तो x plus y plus z लगेगा, यानी बारह प्लस बारह प्लस बारह हो गया छत्तीस, थर्टी सिक्स प्लस बारह इंटू बारह यानी forty four, one forty four, one forty four, one forty four, one forty four, तीन बार जोड़ोगे तो फोर थर्टी टू आएगा तीन गुना करने से, और डिवाइडेड बाय सौ होता है। लास्ट में बारह का क्यूब होगा one seven two eight divided by दस हजार। तो बताइए टोटल करने पर वैल्यू कितना आया। देखिए सिंपल सी बात है, यहां पर छत्तीस आएगा प्लस फोर पॉइंट थ्री टू आएगा, zero point one seven two eight, और इसको जोड़ने पर जो वैल्यू आएगा यहां पर अट्ठाईस, यहां पे नौ, यहां पे चार और यहां पे चालीस। अब देखिए इसका परसेंटेज निकालना है किसका, बीस हजार का, क्योंकि आपका compound interest इतना परसेंटेज है, तो बीस हजार का इतना परसेंटेज निकालना है। तो परसेंटेज में सबसे पहली बात तो ये परसेंटेज जो है इसके दो जीरोस परसेंटेज को हटा देंगे। दो जीरोस क्या करेंगे, दो जीरोस यहां पे जो डेसिमल है इस डेसिमल को यहां से हटा के यहां पे ले आएंगे, ठीक। और बाकी बचा क्या, टू बचा, तो टू का मतलब इसका दुगना कर देना, इसका दुगना कर देगा ये टू, तो यहां पर दुगना करोगे तो अस्सी आएगा, यहां नाइनटी एट आएगा और यहां पे फिफ्टी सिक्स आएगा वैल्यू, जो कि कितना है तो इतना। क्लियर है, बात समझ में आ गई। चलिए अब मैं इस वीडियो को यहां रोकता हूं। इस वीडियो में मैंने खास तौर से जो फोकस रखा है वो आपके कॉन्सेप्ट के ऊपर रखा हुआ है। नेक्स्ट वीडियो में मैं सवाल देखूंगा compound interest के, और जितने भी कॉन्सेप्ट मैंने यहां सिखाए वो सारे कॉन्सेप्ट को अप्लाई करेंगे हम कुछ और फॉर्मुलेज में। तो इस वीडियो को यहां पे रोकता हूं। इस वीडियो को देखे बगैर डायरेक्टली सेकंड वीडियो मत देखना, क्योंकि सवालों को मैं विद इन सेकेंड्स एक मिनट के अंदर सॉल्व करना आपको सिखाना चाहता हूं, जिसके लिए आपको दो घंटे का पेशेंस जरूरी है, और इसलिए मैंने यहां पर आपको सारे कॉन्सेप्ट इकट्ठा इस वीडियो में बताया। पार्ट टू वीडियो में क्वेश्चंस देखेंगे। थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।